गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग। हाँ भाई, Anuj Kumar, doctor N S, Ram Prakash, Shubhi, good morning everyone. चलिए बच्चों जल्दी से स्टार्ट करते हैं हम। ठीक, तो आज बेटा जैसा कि पता है आपको आज क्या बात करनी है, आज बात करनी है SATURATED HYDROCARBONS की। और आपने देखा जैसे पिछले कुछ लेक्चर्स में आपने देखा कि हम लोगों ने थोड़ा-थोड़ा करके बात की और हर चैप्टर से कहीं से दो क्वेश्चन, कहीं से एक क्वेश्चन, कहीं से तीन क्वेश्चन आपको बताया और हम लोग इस तरीके से ncert तैयार करते जा रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि ncert हमारी इस तरीके से अच्छी तरीके से तैयार हो रही है। अच्छी तरीके का मतलब है LINE BY LINE NCERT तैयार हो रही है, क्योंकि कई बार होता है लोग ncert उतना अच्छी तरीके से नहीं समझते या नहीं पढ़ते हैं, कोर्स कंप्लीट कर लिया ठीक, लेकिन फिर भी ncert से क्वेश्चन आ गया, ncert पढ़ी भी है लेकिन समझी हुई नहीं है, तो क्वेश्चन नहीं हो पाता है। तो ये जो सेशंस हैं इसीलिए इम्पॉर्टेंट है। इन सेशंस में हम लोग क्या कर रहे हैं, ncert की मैंने पहले भी कहा है सभी लाइंस इंपॉर्टेंट नहीं है कि ncert में जितनी लाइंस हैं वो सब की सब इंपॉर्टेंट हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन ncert की जो लाइन इंपॉर्टेंट है उन्हें हमें छोड़ना नहीं, उन्हें हमें बहुत अच्छे से पढ़ना है। साथ ही साथ ncert की लाइन में जो लिखा हुआ है उससे अप्लाइड फॉर्म में क्या पूछा जा सकता है, एप्लीकेशन क्या पूछी जा सकती है, तो एप्लीकेशन के बारे में भी यहाँ पर हम लोग साथ के साथ बात कर रहे हैं। तो हमारा क्या-क्या चीज़ें तैयार होंगी इसको करते हुए, जो नए बच्चे हैं, जो पुराने हैं उनको पता है, जो नए लोग हैं वो सुन लें कि हमारा इसमें क्या-क्या तैयार हो जाएगा। हमारा तैयार हो जाएगा पहली बात तो ncert की इस साल के एग्ज़ाम के लिए, इस साल के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कौन-कौन सी लाइंस इंपॉर्टेंट है, उन लाइन पर क्या-क्या क्वेश्चन आ चुके हैं, यानी कि मैं वो बोल दूंगा क्या-क्या आ चुका है, मतलब आपका पी वाई क्यू भी तैयार हो जाएगा साथ में ही, जो एक एक्स्ट्रा वर्क होता है वो आपको नहीं करना पड़ेगा कि क्या-क्या क्वेश्चन आ चुका है वो तैयार हो जाएगा। साथ ही साथ ncert की लाइन से नया क्या क्वेश्चन बन सकता है, तो नया क्या क्वेश्चन बन जा सकता है वो भी तैयार हो जाएगा। तो पुराना क्वेश्चन नया क्वेश्चन जब सब तैयार होगा तो हमारी प्रिपरेशन ऐसी होगी कि क्वेश्चन एग्जामिनर कहीं से भी पूछे वो हमसे गलत नहीं होगा। और एक बात समझिए, जब भी एग्जामिनर एक नया क्वेश्चन फ्रेम करता है तो उसको सही वही कर पाता है जिसने ncert के उस लाइन पर पहले सोचा हुआ है, जिसने भी पहले सोचा है। अगर किसी ने पहले उस वे में नहीं सोचा है तो वहाँ देखिए इतना प्रेशर होता है, वहाँ दिमाग इतना काम नहीं करता कि वहाँ आपका दिमाग काम करे, चीज़ें आपको क्लिक करें। तो मेन चीज़ ये होती है जिसने सोचा होता है वो कर लेता है, जिसने नहीं सोचा होता वो नहीं कर पाता है। और पिछले कुछ लेक्चर्स में हम लोगों ने देखा कि हम लोगों ने इलेवेंथ की ऑर्गेनिक से स्टार्टिंग की थी, बिल्कुल बेसिक पार्ट से, कहीं से दो क्वेश्चन, कहीं से एक क्वेश्चन, हर जगह से थोड़े थोड़े क्वेश्चन थे, साथ के साथ तैयार करते गए। और सेशन के एंड में जब मैं आपसे पूछता हूँ और आप आंसर करते हो तो मुझे ये भी समझ में आ जाता है कि हाँ आपकी प्रिपरेशन किस लेवल की है, आपको कितना तैयार हो गया, सेशन से आपको कितना बेनिफिट हो रहा है। तो ये सेशन बहुत बेनिफिशियल है, आपको पहले ही कहा। लेकिन भाई एक बात बिल्कुल ध्यान रखिए, सेशन बेनिफिशियल हैं लेकिन वो बेनिफिशियल तभी होंगे जब इन चीज़ों को आप सीरियसली लेंगे। ऐसा नहीं है कि आपने पता चला कभी देखा कभी नहीं देखा, या पता चला आपने कभी क्या किया सिर्फ देख लिया, आंसर कर दिए, ध्यान ही नहीं दिया कि क्या गलत किया क्या सही किया। जो मैंने बताया है अगर तुम उतना करते हो जितना मैं बता रहा हूं, अगर आप उतना करते हैं तो मैं गारंटी ले रहा हूं कि भले chemistry में अभी तक आपने कुछ ना किया हो, इन सेशन से आपका chemistry में बहुत ड्रास्टिक चेंज आएगा, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट होगा। ठीक है, तो इसके लिए बड़ा ज़रूरी है। क्या कहा क्या है मैंने, बहुत थोड़ी सी बात है, कोई खास ज़्यादा बात कही नहीं है। LINE BY LINE NCERT हम लोग डिकोड करेंगे, साथ साथ पढ़ लें, यानी कि लाइव सेशन अटेंड करिए और साथ साथ रोज का रोज पढ़ते जाइए जब भी क्लासेस हैं। ठीक है, तो लाइव सेशन अटेंड करिए और साथ के साथ रोज का रोज करते चले जाइए। और जब ये हो जाए तो मैंने आपको बोला है कि फिर मैं क्वेश्चन पूछूँगा। क्वेश्चन जब पूछता हूँ, क्योंकि मेरा एम ये है कि मैं इसको याद करा दूं। पिछले साल के जो सेशंस थे वो लास्ट ईयर के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एनालिसिस करके मैंने बनाया था, तो लास्ट ईयर के एग्जाम के हिसाब से बनाया था और बहुत यूजफुल रहे थे। मैंने देखा बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिनकी शुरू में बिल्कुल तैयारी नहीं थी, chemistry में बहुत परेशान थे क्योंकि last year corona pandemic and all काफ़ी सारी चीज़ें लगी हुई थी। लेकिन क्या हुआ, उन बच्चों ने एग्ज़ाम में फाइनली बहुत अच्छा किया। मतलब उन्होंने जो लोग साल भर तैयारी कर रहे थे उनके कंपैरिजन में भी उन्होंने बहुत अच्छा किया। अच्छा क्यों किया? क्योंकि उन्होंने इस समय मेहनत की। ठीक, इस साल मैंने इसमें एक चीज़ और जोड़ दी है, ठीक है, और वो हम लोगों के लिए इंटरेस्टिंग भी हो गया है। क्या जोड़ा है इस साल? मैंने ये कहा कि इसमें हम लोग एक काम ये कर लेंगे कि LINE BY LINE NCERT पढ़ेंगे भी और बेटा साथ के साथ, साथ के साथ तैयार भी कर लेंगे। तो यहाँ मैं आपको याद भी कराता चल रहा हूँ और आपसे फाइनली पूछ भी लेता हूँ। तो चलिए भाई, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। ठीक, फाइनली ध्यान रखिए, लास्ट में रैपिड फायर में जो क्वेश्चन पूछूँगा, जिन क्वेश्चंस के आंसर आप नहीं दे पा रहे हैं या आपसे गलत हो रहे हैं, उन क्वेश्चंस को शॉर्ट में आप नोट करेंगे और सेम डे आज के आज उन क्वेश्चंस को आप तैयार कर लेंगे। ठीक है, कोई टाइम वेस्ट नहीं करोगे, आज के आज उसको तैयार कर लोगे। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। हाइड्रोकार्बन, आज हमें बात करनी है saturated हाइड्रोकार्बन के बारे में। तो बेटा saturated हाइड्रोकार्बन के बारे में जो बात करनी है तो जरा ध्यान दीजिए।
यहाँ पहले पेज पर काम की क्या-क्या चीज़ें हैं। पहले पेज पर कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, जैसे कि L P G, C N G, ठीक है, L P G, C N G, ये सब चीज़ें जो होती हैं ये इम्पोर्टेंट होती हैं। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए L P G, C N G, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में, तो एल पी जी आपको पता है क्या होता है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। CNG क्या होती है, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस। इसी पर एक बात और पूछी जा सकती है कि अर्थ क्रस्ट के नीचे पेट्रोलियम प्रोडक्ट जहां पाए जाते हैं तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को एक गैस सराउंड करके रखती है, यानी कि अर्थ क्रस्ट के नीचे जो लिक्विड होता है, पेट्रोल, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं, उनके ऊपर एक गैस प्रेजेंट होती है। वो कौन सी गैस होती है? तो वो गैस होती है नेचुरल गैस। नेचुरल गैस, उसी नेचुरल गैस को कंप्रेस कर दिया जाता है तो उसी को कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस कहा जाता है। तो तुमसे नेचुरल गैस पूछे या सीएनजी पूछे, एक ही बात है। क्या होगा answer? C H four, C H four, ठीक। फिर यहीं पर अगर पूछा जाए एलपीजी, एलपीजी मतलब लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, कहाँ यूज़ होती है? किचन में, डोमेस्टिक यूज़ में इसका, इसको यूज़ किया जाता है किचन वगैरह में। इसमें क्या होता है, ब्यूटेन, आइसोब्यूटेन, प्रोपेन, ये चीज़ें यहाँ प्रेजेंट होती हैं। यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, एक बार आईआईटी में आया था कि यहाँ पर ये जो गैस का जो लीकेज होता है एलपीजी सिलेंडर में, अगर लीकेज है तो वो डिटेक्ट हो जाता है, तो वो जो स्मेल आती है वो किसकी स्मेल होती है? तो वो जो स्मेल होती है वो होती है C two H five S H, C two H five S H यानी कि एथिल मरकेप्टेन की। क्योंकि होता क्या है यहाँ पर ये जो ब्यूटेन, आइसोब्यूटेन, इनकी कोई प्रॉपर स्मेल नहीं होती, तो गैस क्या होगा, अगर लीक करेगा तो पता ही नहीं चलेगा। तो इसलिए सेफ्टी पर्पज से वहाँ पर C two H five S H मिलाया जाता है सिलेंडर में, जिससे अगर गैस लीक हो तो उसकी अपनी एक स्मेल है जिससे कि पता चल जाए। जब गैस रिलीज होगी, लीक होगी, तो उसके साथ C two H five S H cylinder में है तो ये भी तो रिलीज़ होगा। अब ये रिलीज़ होगा तो इसकी स्मेल से पता चल जाएगा कि गैस में लीकेज हो रहा है। तो पूछा जा सकता है कि एलपीजी सिलेंडर्स में सेफ्टी पर्पस से क्या मिलाया जाता है, कौन सी गैस मिलाई जाती है। तो एलपीजी सिलेंडर्स में फॉर सेफ्टी पर्पस क्या मिलाते हैं, C two H five S H, C two H five S H. देखिए किसी पेज पर जितनी काम की चीज़ें वो सब हम पढ़ लेंगे और साथ के साथ याद भी कर लेंगे। तो क्या होगा, C two H five S H.
यहीं पर एक नाम और है, एक नाम यहीं पर और है, liquefied natural gas. Liquefied natural gas जिसको क्या लिखा जाता है, L N G, L N G। तो होता क्या है, ये जो लिक्विफाइड नेचुरल गैस होती है एल एन जी, ठीक है। तो जल्दी जल्दी में अगर, क्योंकि अभी इस पर क्वेश्चन आया नहीं है, क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा गया एलपीजी के बारे में, तो एलपीजी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, हो सकता है वो पूछ ले एलएनजी, एंड बिलीव मी अगर वो ये पूछेगा एलएनजी तो आप देखिएगा बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कंफ्यूज हो जाएंगे और एलएनजी को एलपीजी समझ लेंगे, ठीक है। तो बेटा ये गलती नहीं होनी चाहिए, देखो क्योंकि हमें पता होगा कि गलती कहाँ होगी तो हम गलत नहीं करेंगे। एलएनजी अगर लिखा होगा तो प्रॉब्लम क्या होती है, एलएनजी अगर लिखा होता है तो क्योंकि क्वेश्चन एलएनजी पर पहले नहीं आया, ज़्यादातर एलपीजी पर पूछा गया, तो वहाँ पर क्या होता है एलपीजी समझ में आता है, लेकिन एलएनजी लिखा होगा तो एलएनजी का मतलब है liquefied natural gas, liquefied natural gas यानी कि सी एच फोर। तो कभी भी पूछा जाए एलएनजी क्या है तो एलएनजी भी क्या है, सी एच फोर है। तो natural gas, C N G, L N G, सभी बातों का एक मतलब, सभी बातें क्या हैं, सी एच फोर, ठीक। यहीं पर एक लाइन और इस साल के important, coal gas is obtained by destructive distillation of coal, ठीक है। अगर कहा जाए कि कोल गैस कैसे मिलेगी तो coal gas is obtained by destructive distillation of coal. Coal का डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करते हैं, उससे हमें मिलती है coal gas. Natural gas is found in upper strata during drilling of oil well. मैंने अभी आपको बताया था कि जहां कहीं भी क्रूड ऑयल पाया जाता है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट पाए जाते हैं, इन पेट्रोलियम प्रोडक्ट के ऊपर एक गैस प्रेजेंट होती है, उस गैस को क्या कहते हैं, उस गैस को कहा जाता है नेचुरल गैस, ठीक है। तो उसको कहा जाता है नेचुरल गैस, ठीक। तो बेटा ये लाइन भी ध्यान रखना कि coal gas is obtained by the destructive distillation of coal. तो इतनी चीजें याद हो गई होंगी अभी तक। अब इतनी चीजें याद हो गई तो जरा मुझे जल्दी से लिखते चलो, जरा जल्दी से जल्दी से बताइए जो ऑयल वेल्स होते हैं वहां पर क्रूड ऑयल को सराउंड कौन सी गैस करती है, कौन सी गैस सराउंड करती है वहां पर, उसको क्या बोलोगे?
क्या बोलेंगे आप? सी एच फोर यानी कि नेचुरल गैस। ठीक। अच्छा एक बात बताओ, अगर इसी क्वेश्चन को, इसी क्वेश्चन में मैं दो ऑप्शन दे दूं, एक दे दूं नेचुरल गैस और दूसरा दे दूं सी एन जी, तो आप किसे प्रेफर करोगे? अब मेरे क्वेश्चन का आंसर दीजिए। अगर यहां पर आपको दो ऑप्शन मिल जाए, एक मिल जाए नेचुरल गैस और दूसरा मिल जाए सी एन जी, किसे प्रेफर करोगे? कुछ लोगों ने लिखा नेचुरल, कुछ लोगों ने लिखा बोथ। बेटा बोथ को टिक नहीं करोगे, आप टिक करोगे नेचुरल गैस को। सीएनजी होती है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, वही जो नेचुरल गैस होती है जब उसको कंप्रेस कर दिया जाता है तो उसको हम कहते हैं सीएनजी। ठीक है, तो वहां पर जो गैस पाई जा रही है वो नेचुरली मिल रही है, उसको सिंपली नेचुरल गैस कहोगे, ना कि उसको सीएनजी बोलोगे। उसको सीएनजी नहीं बोलोगे, उसको बोलोगे नेचुरल गैस। उसी नेचुरल गैस को जब कंप्रेस कर देते हैं तब उसको कहा जाता है सीएनजी। ठीक है, या उसी को लिक्विफाइड फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। लिक्विफाई कैसे करोगे? हाई प्रेशर पर जब उसको लिक्विफाई कर दिया जाता है तो उसी को कहा जाता है एलएनजी। लेकिन अगर सिंपल सा इतना क्वेश्चन हो कि अर्थ क्रस्ट में जो क्रूड ऑयल पेट्रोलियम प्रोडक्ट पाए जा रहे हैं उनको कौन सी गैस सराउंड करती है, उसका नाम क्या है, तो उसको कहा जाता है नेचुरल गैस। ठीक है, नेचुरल गैस। देखो बहुत छोटा छोटा डिफरेंस है। ठीक है, ncert की लाइन से जो इस तरह के इजी क्वेश्चन बनते हैं उनमें बहुत छोटी छोटी मामूली मामूली से चेंजेस हैं, लेकिन ये छोटी छोटी जो गलतियां होती हैं वो सही करना बहुत ज़रूरी है। सही करना क्यों ज़रूरी है? सही करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पेपर के बाद आपको दोबारा कभी ओ एम आर शीट मिलेगी नहीं कि लाओ यार इसको मैं अपना चेंज कर लूँ, मुझसे छोटी सी गलती हो गई। तो वो जो तीन घंटे का पेपर होता है उसमें आपको इतना परफेक्टली काम करना होता है कि आपको जितना आता है उसमें से कुछ भी आपसे गलत नहीं होना चाहिए, जो कुछ भी आपसे आता है। और फिर से बोल रहा हूँ, गलती हो जाती है लोगों से, वहाँ पर अच्छे अच्छे लोगों से गलती हो जाती है। क्यों? जो लोग ध्यान नहीं देते, थोड़े से ओवर कॉन्फिडेंट भी हुए तो गलती होगी, लेकिन जो लोग ध्यान देते हैं उनसे बेटा गलती नहीं होती है। और अभी से लेकर एग्ज़ाम तक हम इसी वे में प्रिपेयर कर रहे हैं, इसी तरीके से कि हमको बिल्कुल गलतियां रेक्टिफाई कर देनी है, गलती का चांस होना ही नहीं चाहिए, है ना, बिल्कुल परफेक्ट हो जाना चाहिए और गलती के चांस ना हो। देखो आज आपको पहले ही मैं बोल रहा हूँ क्योंकि अभी सेशन की शुरुआत ही है, पहले ही बता रहा हूं क्योंकि अक्सर होता है कि कोई छोटी सी बात मैं बताऊंगा और मुझे खुद पता है कि आपको लगेगा यार ये गलती कौन करेगा, ये मुझसे गलती कभी नहीं होगी। लेकिन मैं इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, मैं खुद देख रहा हूँ कि जो लोग उस समय ओवरलुक करते हैं यार ये मुझसे कभी गलत नहीं होगा, उन्हीं से वो चीज़ें गलत होती हैं अक्सर। तो इसलिए सिलेक्शन एक प्रोसेस है, आपको उस प्रोसेस को पूरा करना है, तब आपका सिलेक्शन होगा। तो ये जो लास्ट वाला ये जो सेशन आपका शुरू हुआ है, तो ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें सिर्फ हम ncert पढ़ेंगे नहीं, अभी जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ेगा पेपर अटेम्प्ट करना, गलतियां कम करना, गलतियां ना करना, इन सारी चीज़ों पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है बेटा, ठीक। तो चलिए खैर आगे बात करते हैं बेटा। मोस्टली जितना हो सकता है मैं हिंदी ही बोलता हूँ <clears throat> जिससे कि ना हिंदी मीडियम वालों को प्रॉब्लम हो और ना इंग्लिश मीडियम वालों को प्रॉब्लम हो, दोनों को समझ में आ जाए। तो यहाँ तक हो गया। तो सीएनजी यानी कि compress natural gas C H four, L N G मतलब compress natural liquefied natural gas, L P G, L P G cylinder जो यूज होते हैं। और अगर कहा जाए यहाँ पर कि एलपीजी के अलावा अगर आपको कहा जाए कि coal gas is obtained by what, तो coal gas is obtained by destructive distillation of coal, by destructive distillation of coal. तो मुझे लगता है बेटा ये पहला पेज आपका अब तक तैयार हो गया होगा, है ना। और अभी आगे मैं इन पर क्वेश्चन पूछूंगा, तो ये फर्स्ट पेज आप लोगों का तैयार हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए भाई, तो आगे बढ़ा जाए, फर्स्ट पेज तैयार आपका। क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन ऑर्गेनिक, इसको हाइड्रोकार्बन को क्लासिफाई कैसे करोगे? Saturated हाइड्रोकार्बन, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। इनफैक्ट इसी तरीके से मैं डिस्कस भी करूंगा, कराऊंगा भी। जैसे आज हम लोग बात करेंगे saturated हाइड्रोकार्बन की, कल बात करेंगे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की, और उसकी अगली क्लास में बात होगी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन की, ठीक है। तो saturated, अनसैचुरेटेड और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो अब देखा जाए यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें saturated हाइड्रोकार्बन क्या है। तो कोई खास यहाँ बात नहीं है याद करने वाली। saturated हाइड्रोकार्बन क्या है? कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड होता है, कोई पाई बॉन्ड यहाँ पर प्रेजेंट नहीं होता। अब क्योंकि कोई पाई बॉन्ड नहीं होता है तो कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन है वो क्या होगा? कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन होगा sp3, यानी कि ये कह सकते हैं कि कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन होता है उसको क्या बोलेंगे यहाँ पर? sp3। तो saturated हाइड्रोकार्बन यानी कि एल्केन, तो एल्केन में कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन होगा sp3, ठीक, अब जरा यहाँ पर कुछ बातें और इस जगह पर, इस पैरा में काम की बात क्या है, है ना, क्योंकि लिखा तो काफी कुछ है। मीथेन कोल माइंस में पाई जाती है और मार्शी लैंड में भी पाई जाती है। <coughs> मीथेन जो होती है ये कोल माइंस में पाई जाती है और मार्शी लैंड में भी पाई जाती है। तो कोल माइंस में पाई जाती है और मार्शी लैंड में पाई जाती है। अब इसकी एप्लीकेशन क्या पूछी जा सकती है, समझिए। इसकी एप्लीकेशन ये है कि मीथेन को मार्श गैस भी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ लिखा हुआ मार्शी लैंड में पाई जाती है, तो मार्शी लैंड में पाई जाती है तो बेटा याद कर लो क्या कहते हैं मीथेन को, मार्श गैस भी कहा जाता है। और कोल माइंस में, कोल माइंस में भी मीथेन पाई जाती है और कई बार कोल माइंस में जो एक्सप्लोजन होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होती है, मीथेन। कोल माइंस के एक्सप्लोजन के लिए मीथेन रिस्पॉन्सिबल होती है, तो इसीलिए इसको कोल माइंस में पाई जाती है, एक्सप्लोजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसीलिए इसको एक नाम और देते हैं, इसको कहा जाता है फायर डैम्प। पहले आ चुका है डिफरेंट एग्जाम्स में, ठीक है, फायर डैम्प। अब एक बात समझो, अगर ये पूछ लिया जाए कि फायर डैम्प किसे कहते हैं या मार्श गैस किसे कहते हैं, तो एक बात समझिए, पेपर होने के बाद ncert की इस लाइन से ऑल ओवर इंडिया सभी जगह लोग मैच करा देंगे, देखो ये दिया हुआ है, यहीं से क्वेश्चन आ गया। लेकिन मेन बात है कि क्वेश्चन सही तब होगा जब अभी पढ़ते समय आप इस बारे में सोचोगे। अगर आप नहीं ध्यान दोगे, सिर्फ पढ़ लिया भाई कोल माइंस में पाई जाती है, तो फायर डैम्प किसे कहते हैं ये यहाँ कहाँ लिखा हुआ है, इसकी एप्लीकेशन है कि नहीं है, तो एप्लीकेशन है इसलिए तैयार रखना है। मैं खुद कह रहा हूँ बार बार, हमें हर एक लाइन नहीं, लेकिन ncert की जो लाइन इंपॉर्टेंट है उस पर जितने तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है हम वो सारी चीज़ें यहाँ डिस्कस करेंगे और तैयार करेंगे। तो फायर डैम्प या मार्श गैस कहा जाता है, ठीक है। चलिए मैं एक स्टेटमेंट बोल रहा हूं, बिल्कुल आसान सा, अभी तो मैंने बात की है, आपको बस मुझे ट्रू या फॉल्स बताना है, ठीक है। आसानी से अभी आपने सुना था, बता सकते हैं। मीथेन जो होती है वो मार्शी लैंड में पाई जाती है, मार्शी लैंड में पाई जाती है, इसलिए इसे फायर डैम्प कहा जाता है। Methane is found in marshy land, that's why named as fire damp. True या फॉल्स जल्दी जल्दी बताना है।
Archana, Khushi, true, false, false. शुरू में कुछ ट्रू आए, बाद में फॉल्स आने लगे। शुरू में कुछ ट्रू क्यों आए? ये बिल्कुल फॉल्स स्टेटमेंट है, एकदम फॉल्स है या नहीं? एकदम फॉल्स है। क्यों फॉल्स है भाई? फॉल्स स्टेटमेंट इसलिए है, मार्ची लैंड में पाया जाता है, ये बात ठीक है, लेकिन उसके आगे जो लिखा हुआ है, उसके आगे क्या लिखा है, इसीलिए इसे फायर डैम्प कहते हैं। भाई मार्शी लैंड में पाया जाता है इसलिए थोड़ी फायर डैम्प कहते हैं। फायर डैम्प तो इसलिए कहते हैं क्योंकि कोल माइंस में एक्सप्लोजन के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है, है ना। तो देखा जाए आधा स्टेटमेंट सही था और बाद वाला आधा स्टेटमेंट गलत था। और बात यही है, स्टेटमेंट में अगर एक वर्ड भी गलत तो वो स्टेटमेंट गलत, पूरा स्टेटमेंट सही होना चाहिए। ठीक है, ठीक, चलिए ठीक है। अभी मैं फिर से आऊँगा फाइनली इस चैप्टर को जब वाइंड अप करूँगा तो अभी मैं इन चीज़ों पर आऊँगा और आपसे फर्स्ट पेज सेकंड पेज सब पर क्वेश्चन पूछूँगा। चलो भाई, ठीक है। इसको कहा जाता है पैराफिन। पैराफिन क्यों कहते हैं? पैराफिन का मतलब होता है, पैरा का मतलब होता है लिटिल और एफिन का मतलब एफिनिटी, लिटिल एफिनिटी। ये जो होते हैं इनकी रिएक्ट करने की टेंडेंसी बहुत कम होती है। तो क्योंकि रिएक्ट करने की टेंडेंसी बहुत कम होती है इसलिए एल्केन्स को पैराफिन भी कहा जाता है, पैराफिन्स। ठीक है, ये इनर्ट होते हैं, ठीक है, under normal conditions, inert under normal condition as they do not react with acid base and other reagent. समझ सकते हो यहाँ पर सिंगल बॉन्ड है, कोई पाई बॉन्ड नहीं है, कोई खास पोलैरिटी नहीं है, तो ये क्या होते हैं, इनकी रिएक्टिविटी ना के बराबर होती है, बहुत कम होती है, और क्योंकि ये बहुत कम रिएक्टिव होते हैं इसलिए इनको पैराफिन कहा जाता है। पैराफिन का मतलब little affinity to react, little affinity to react का मतलब लिटिल टेंडेंसी टू रिएक्ट, यानी कि रिएक्ट करने की उनकी इच्छा नहीं होती है, रिएक्ट करने की जो टेंडेंसी होती है वो इनकी बहुत कम होती है। ठीक, चलो भाई और देखा जाए क्या दिया हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर समझ सकते हो होमोलोगस सीरीज, तो इसका जनरल फार्मूला क्या होगा होमोलोगस सीरीज में, तो जनरल फार्मूला होगा C N H two N plus two. तो एल्केन्स का जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two. जो बात याद ना हो वो मैं बोल रहा हूँ बार बार, वो याद हो जानी चाहिए। C N H two N plus two. ठीक, तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए All members of a homologous series of alkane, all members of a homologous series of alkane can be represented by same general molecular formula CnH2n plus 2. Alkane की एक होमोलोगस सीरीज के सभी मेंबर्स को CnH2n plus 2 से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। क्या बात है भाई, बहुत तेजी से आंसर आ रहा है, वेरी गुड वेरी गुड। ठीक, अच्छा एक बात बताओ, मान लो इथेन है, ठीक है, मान लो इथेन है, अगर आपको एक स्टेटमेंट दिया जाए, here carbon carbon bond and C H bonds are equal, पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट है C C bond length is greater than C H bond length. तीसरा C C bond length is less than C H bond length. चौथा नॉट फिक्स्ड, नॉट फिक्स्ड। तो क्या बोलोगे, कौन सी बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी? यहां पर जो C C, exactly P is correct, बिल्कुल सही एकदम, संध्या सिंह, एम्स, शुभी, बिल्कुल सही है। Carbon carbon bond length carbon hydrogen bond length से ज़्यादा होगी, क्योंकि हाइड्रोजन का एटॉमिक साइज छोटा है तो वहाँ पर बॉन्ड लेंथ जो होगी वो कम होती है। ठीक है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, बहुत इजी था, लेकिन एक बात समझिए, बहुत इजी क्वेश्चन था, लेकिन होता क्या है इस तरह के इजी क्वेश्चन में जब स्टेटमेंट दे देते हैं तो लोग गलत कर देते हैं। जैसे लास्ट ईयर यही एल्केन में अभी आगे आएगा, कन्फर्मर के डिहेड्रल एंगल पर एक क्वेश्चन आया था और कन्फर्मर के डिहेड्रल एंगल पर एक क्वेश्चन आया था, और इस साल के बैचेस में जो लोग पढ़ रहे हैं उनमें से, मतलब आपके बैचेस में से ही, उनमें से कुछ लोगों ने बताया कि ठीक ठाक तैयारी थी, उसके बावजूद वो क्वेश्चन गलत हो गया था, जबकि वो क्वेश्चन बहुत इजी था, कुछ नहीं था, बहुत इजी क्वेश्चन था। ठीक है, तो चलिए बच्चों फिर और आगे बढ़ा जाए तो यहाँ पर एल्केन में जो कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ है वो सी एच बॉन्ड लेंथ से ज़्यादा होगी। वैल्यू याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि कितनी पिकोमीटर होती है, क्या होता है, बस हमें ये पता होना चाहिए कौन ज़्यादा और कौन सी कम। चलो भाई, अब नेमिंग और आइसोमेरिज्म पर आ जाते हैं, ठीक है। अगर पूछा जाए कि फर्स्ट एक स्टेटमेंट दे दे कि एल्केन के शुरू के जो तीन मेंबर्स हैं उनका सिर्फ एक ही स्ट्रक्चर होता है। First three members have only one structure. इसका मतलब समझ में आता है? इसका मतलब ये समझ में आता है कि एक कार्बन के एल्केन, दो कार्बन के एल्केन, तीन कार्बन के एल्केन, ये हो गए फर्स्ट थ्री मेंबर्स। तो ये जो शुरू के तीन मेंबर हैं इनमें कोई आइसोमेरिज्म नहीं होती है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि एल्केन में आइसोमेरिज्म होने के लिए, चेन आइसोमेरिज्म के लिए मिनिमम कार्बन कितने होने चाहिए? चार कार्बन मिनिमम प्रेजेंट होने चाहिए। ये बात हम लोग पढ़ते भी हैं, ये बात हम लोग लिखते भी हैं, याद भी रखते हैं कि एल्केन में चेन आइसोमेरिज्म शो करने के लिए मिनिमम कार्बन कितने होने चाहिए? चार कार्बन होने चाहिए मिनिमम, ठीक। तो ये सब लोग याद रखते हैं। इसी बात को मान लो वो घुमा कर लिख दे, लिख दिया जाए कि first three members of alkanes, शुरू के जो तीन मेंबर हैं एल्केन्स के, तो कहा जाएगा कि उनका सिर्फ एक ही स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। जो एल्केन के शुरू के तीन मेंबर्स हैं उनका सिर्फ एक स्ट्रक्चर होता है। First three members of alkane can not have more than one structure. अगर ये लाइन लिख दी जाए, जैसे मीथेन, मीथेन का कहा जाए सिर्फ एक स्ट्रक्चर है, एक से ज़्यादा स्ट्रक्चर नहीं है। ईथेन, ईथेन का सिर्फ एक स्ट्रक्चर है, एक से ज़्यादा नहीं है। प्रोपेन, प्रोपेन का सिर्फ एक स्ट्रक्चर है, एक से ज़्यादा नहीं है, है ना। देखिए प्रोपेन का एक ही स्ट्रक्चर तो होता है, एक से ज़्यादा नहीं होता, ठीक, एक ही होगा। लेकिन अगर ब्यूटेन कहा जाए तो ब्यूटेन एक स्ट्रक्चर ये हो गया और एक स्ट्रक्चर ये हो गया, तो ब्यूटेन को दो स्ट्रक्चर से रिप्रेजेंट किया जा सकता है और ब्यूटेन को दो स्ट्रक्चर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं ब्यूटेन के दो चेन आइसोमर्स होते हैं, यानी कि एल्केन में चेन आइसोमेरिज्म की शुरुआत जो होगी वो कहाँ से होगी? ब्यूटेन से शुरू होती है, चार कार्बन से शुरू होती है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन ये बन सकता है कि एल्केन में चेन आइसोमेरिज्म की शुरुआत कहाँ से होगी? चार कार्बन से, मिनिमम चार कार्बन चाहिए चेन आइसोमेरिज्म शो करने के लिए। दूसरा क्वेश्चन यहीं पर यह बन सकता है कि आपको एक स्टेटमेंट लिख कर दे दिया जाए, ये पूछ लिया जाए कि चार कार्बन के एल्केन है उसके कितने चेन आइसोमर होंगे, तो दो चेन आइसोमर होंगे। और अगर यहीं पर आपसे ये कह दिया जाए कि first three members of an of alkane, can be represented by only one structure, यानी कि शुरू के जो तीन मेंबर हैं उनके सिर्फ एक एक स्ट्रक्चर होंगे। तो बेटा एक एक स्ट्रक्चर कहने का मतलब है कि एग्जामिनर ये कहना चाह रहा है कि शुरू के तीन मेंबर जो होंगे उनमें कोई आइसोमेरिज्म नहीं होगी। ठीक है, अगर तुमसे कहा जाए मीथेन का सिर्फ एक स्ट्रक्चर पॉसिबल है तो इस बात का मतलब है कि मीथेन में कोई आइसोमेरिज्म नहीं होगी। अगर कहा जाए इथेन में कोई आइसोमेरिज्म नहीं होती है, इसी बात को दूसरे वे में कहे तो वो ये कह सकता है कि इथेन का सिर्फ एक स्ट्रक्चर पॉसिबल है, प्रोपेन का सिर्फ एक स्ट्रक्चर पॉसिबल है। ठीक है, तो कई बार क्या होता है, हमें चीज़ें आती होती हैं, हमें मालूम होता है, लेकिन एग्जामिनर क्या करता है, खासतौर से जैसे आईआईटी और आपका नीट, इसमें ये काम बहुत किया जाता है हमेशा से कि हमें आता है, लेकिन एग्जामिनर क्या करता है, थोड़ा सा लैंग्वेज घुमा देगा। अब थोड़ा सा लैंग्वेज घुमाएगा तो घुमाने से क्या होता है, कहीं ना कहीं कंफ्यूजन हो जाता है। ठीक है, तो इसलिए वेल प्रिपेयर्ड होना चाहिए कि क्वेश्चन आए तुरंत क्लिक करे, अरे हाँ यार ये तो हमने पढ़ा था, ये जो एग्जामिनर घुमा रहा है ये इस, इसलिए ऐसा लिख रहा है, आपको पहले ही से पता हो ये यहाँ पर ऐसा क्यों लिख रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर कहा जाए methane, ethane and propane have only one structure. Methane, ethane and propane have only one structure. ठीक, अब चलिए जरा, तो चार कार्बन की एल्केन अगर है, चार कार्बन की एल्केन है तो कितने आइसोमर होंगे? दो। पांच कार्बन की है तो कितने होंगे? तीन। तो चार कार्बन की एल्केन है तो दो, पांच कार्बन की एल्केन है तो तीन, छः कार्बन की एल्केन है तो पाँच, सात कार्बन की एल्केन है नाइन, आठ कार्बन की एल्केन है एटीन, नाइन कार्बन है थर्टी फाइव, टेन कार्बन है तो सेवेंटी फाइव। तो ये बेटा एक तरीके से ऐसे सीक्वेंस याद रखो, two three five nine one eight thirty five seventy five, जैसे फ़ोन नंबर याद करते हो वैसे कोड याद कर लो। और कहाँ से शुरू हो रहा है? चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, यहाँ से शुरुआत हो रही है। तो कभी भी अगर इस पर क्वेश्चन आए, ठीक है, तो आप क्या कर दो, आप सीधे सीधे जल्दी से ऐसे लिख लो <coughs> और लिखने के बाद, लिखने के बाद इसको इस तरीके से मैच करा लो कि उसने चार पूछा तो दो हो गया, छः पूछा तो पाँच हो गया, आठ पूछा तो एटीन हो गया। तो कोड के फॉर्म में इसको सीधे ऐसे याद कर लीजिए, ठीक है। तो बिल्कुल अच्छी तरीके से एकदम याद हो जाना चाहिए। अब आप देखिए हम लोग जिस तरीके से कर रहे हैं, हम लोग ncert की जितनी भी काम की लाइन है कुछ छोड़ ही नहीं रहे, एक एक लाइन पर हम लोग चल रहे हैं। तो आप समझिए क्वेश्चन आएगा कहाँ से, आराम से अच्छी तरीके से आपका तैयार हो ही जाएगा, ठीक है। चलो भाई तो आगे बढ़ा जाए। टू मेथिल प्रोपेन आइसोब्यूटेन बहुत इंपॉर्टेंट है ये कंपाउंड, बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि बहुत बार पूछा गया है। अगर कभी भी पूछा जाए कि टू मेथिल ब्यूटेन या कहा जाए आइसोपेंटेन के कितने मोनोक्लोरो प्रोडक्ट बनेंगे, तो मोनोक्लोरो प्रोडक्ट का आंसर होगा चार। टू मेथिल ब्यूटेन को ही आइसोपेंटेन कहा जाता है, तो टू मेथिल ब्यूटेन कहा जाए या आइसोपेंटेन कहा जाए, मोनोक्लोरो प्रोडक्ट पूछेगा तो आंसर होगा चार। अभी इसकी एप्लीकेशन भी है और और भी क्वेश्चन इससे मिलते जुलते बनते हैं टू मेथिल ब्यूटेन पर, लेकिन उनको भी हम डिस्कस करेंगे जब हम लोग पढ़ेंगे ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक का पहला चैप्टर हैलो एल्केन। तो हैलो एल्केन में उसको हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये बाकी स्ट्रक्चर्स बने हुए हैं, आप देख सकते हैं। पांच कार्बन के एल्केन के बनाए हैं इन्होंने, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो टू मेथिल प्रो प्रोपेन, ठीक है। तो ये ब्यूटेन हो गया, फिर टू मेथिल ब्यूटेन हो गया, सॉरी टू मेथिल प्रोपेन हो गया। ये जो ऊपर वाले दो स्ट्रक्चर हैं ब्यूटेन और टू मेथिल प्रोपेन, ये किसके स्ट्रक्चर हैं? ये दो स्ट्रक्चर हैं चार कार्बन के, ठीक है। और अब, अब यहाँ पर देखा जाए तो अब यहाँ पर आगे जो तीन स्ट्रक्चर बने हैं वो किसके बने हुए हैं? पांच कार्बन के। और अभी हम लोगों ने लिखा था ना कि चार कार्बन की एल्केन होगी तो उसके कितने आइसोमर होंगे? दो। पांच कार्बन की एल्केन होगी तो उसके कितने आइसोमर होंगे? तीन, ठीक। तो, तो, तो वही यहाँ पर बना हुआ, कुछ अलग नहीं है।
ठीक है, अब यहीं पर वो जो हम लोगों ने डिस्कस किया वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है। अब ये इनके आईयूपैक नेम लिखे हुए हैं, तो आईयूपैक नेम वगैरह की हम लोग बात कर ही चुके हैं। आईयूपैक नेम आप आराम से बता ही सकते हो। फिर यहीं पर एक चीज़ ये पूछी जा सकती है कितने 1 degree carbon, 2 degree carbon, 3 degree carbon, 4 degree carbon, hydrogen present होंगे, तो 1 degree, 2 degree, 3 degree carbon hydrogen देखना आता होगा, उसी के बेसिस पर आंसर कर दोगे। अच्छा, कभी अगर पूछा जाए 1 2 3 4 डिग्री कार्बन और हाइड्रोजन, तो काउंट करना पड़ता है, लेकिन आराम से हो ही जाता है। तो क्योंकि 4 डिग्री हाइड्रोजन होता ही नहीं है, 4 डिग्री हाइड्रोजन कितना होता है, 0। तो आप ऑप्शंस में चेक करिएगा, अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो हो सकता है एक ही ऑप्शन ऐसा हो जिसमें 4 डिग्री हाइड्रोजन 0 दिया हो, तो जिस ऑप्शन में 4 डिग्री हाइड्रोजन 0 दिया हो बस सीधे उसको टिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, फिर बाकी काउंट करने में टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, मतलब कुछ क्वेश्चन क्या होता है हमें ट्रिक से करने ही होते हैं। देखिए, as many as 75 isomers are possible for C ten H twenty two. अब ये इसके बाद ये दिया हुआ है कि इनके करस्पॉन्डिंग अल्कोहल्स क्या बनेंगे और क्या होगा, तो उससे तो मतलब नहीं है आपको। अब ये नेमिंग, ये नेमिंग बेटा ध्यान रखिएगा। एक बात देखो यहाँ पर ए में अगर मैं यहाँ पर नाम लिख देता 2 मेथिल 4 एथिल हेक्सेन तो वो सही होता या गलत होता? ए पार्ट में अगर नाम होता, इसी को हम लिखते 2 मेथिल 4 एथिल हेक्सेन, तो ये सही होता या गलत होता? जल्दी से बताइए। रॉन्ग, बिल्कुल एकदम गलत, ठीक। अच्छा, अब ये जो नाम वाम लिखे हुए हैं, ठीक है, ये जो नाम दिए हुए हैं, तो यहाँ पर हम लोगों ने नेमिंग में भी बात की थी कि नेमिंग में मैंने आपको बताया था कि जैसे जो आइसोनियो होता है वो तो फंडामेंटल नेम में उसको इंक्लूड किया जाता है, लेकिन जो सेकेंडरी टर्शरी होता है इसको फंडामेंटल नेम में इंक्लूड नहीं करते। फंडामेंटल नेम में इंक्लूड क्यों नहीं करते? इसलिए नहीं कर, फंडामेंटल नेम में इंक्लूड ना करने का मतलब क्या है? ना करने का मतलब जब हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में सीक्वेंस लगाते हैं तो अगर नाम में आइसो नियो है तो आइसो का आई या नियो का एन, उसको तो हम फंडामेंटल, उसको तो हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में कंसीडर करेंगे, लेकिन सेकेंडरी टर्शरी अगर होगा तो सेकेंडरी टर्शरी को हम कंसीडर नहीं करते हैं।
ठीक है, अब ये जो कुछ नाम है, ये बेटा ये जो नाम है इन नामों को ध्यान रखोगे, ठीक है। जैसे आप देखिए, जैसे आपको मैं दिखा दूं, यहाँ पर वही चीज़ दी भी हुई है। जैसे यहाँ की लिखा है फाइव सेकेंडरी ब्यूटिल, ठीक है, फोर आइसोप्रोपिल। तो आपको देखने में लग रहा होगा कि यार A B C D E G H I, I पहले आता है और एस बाद में आता है। तो आई पहले आता है, एस बाद में आता है, तो आखिर हमने एस कैसे पहले लिख दिया? हमें सीक्वेंस में लिखना होता है, अल्फ़ाबेटिकली जो पहले आता है उसको पहले लिखना होता है। तो यहाँ पर हमने सेकेंडरी एस पहले कैसे लिख दिया? हमें तो आई पहले लिखना चाहिए था ना। वो बेटा इसलिए क्योंकि अभी मैंने बताया नाम में अगर आइसो या नियो लगा हुआ है तो उसको तो तुम अल्फ़ाबेट में कंसीडर करोगे, लेकिन अगर सेकेंडरी टर्शरी लगा है तो अल्फ़ाबेट में कंसीडर नहीं करोगे। तो यहाँ कंसीडर किसको करोगे? इनको कंपेयर करोगे, ब्यूटिल और आइसोप्रोपिल। ब्यूटिल और आइसोप्रोपिल में आप बताइए अल्फ़ाबेटिकली कौन पहले आ रहा? बी। तो ब्यूटिल और आइसोप्रोपिल में अल्फ़ाबेटिकली बी पहले आ रहा है, बी पहले आ रहा है, इसलिए ये लिखा जा रहा है। सेकेंडरी यहाँ लिखा है, लेकिन सेकेंडरी से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो कंसीडरेशन है वो हम एल्किल ग्रुप का कंसीडरेशन देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा ये बात ध्यान रखोगे और इस टेबल को आप ये मान कर चलिए, यहाँ ये सब जो एग्जाम्पल्स हैं इस साल के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट, ठीक है। तो ये टेबल आप मार्क कर लीजिए, आसान से नाम है, लिख कर देख लेंगे, इंपॉर्टेंट है। फिर ये स्ट्रक्चर दिए हुए हैं, इनके नाम दिए हुए हैं, तो ये सब बता ही सकते हो। फिर ये स्ट्रक्चर बनाने की बात की गई है। अब देखो एक बात समझो, सब्जेक्टिव पेपर तो है नहीं कि तुमको कोई स्ट्रक्चर बनाने को कहेगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर करना क्या होगा, यहाँ पर हो सकता है वो ऐसे दे दे कि आपको ये स्ट्रक्चर दे दे और इस तरीके से चार नाम दे दे और कह दे कौन सा नाम करेक्ट है। तो वो हालांकि आप बता ही दोगे, नेमिंग वेमिंग हम लोग बात कर चुके हैं, आपको आता है तो आप नेमिंग में कर ही लोगे, बता दोगे, ठीक है।
चलो भाई, अब आते हैं मेन यहाँ रिएक्शन पर, प्रिपरेशन मेथड। प्रिपरेशन मेथड की बात करें तो पहली रिएक्शन है हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन। हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन में कहा जा रहा है finally divided catalyst like platinum, palladium, nickel लिया जा रहा है और इस रिएक्शन को कहा जा रहा है हाइड्रोजिनेशन। ठीक है, तो यहाँ पर देख रहे हो आप, जरा देखो एल्कीन लिया जा रहा है, एल्कीन के साथ एक मोल हाइड्रोजन ले रहे हैं, पाई बॉन्ड टूट जा रहा है, हाइड्रोजन जुड़ जा रहा है, तो पाई बॉन्ड टूट जा रहा है, हाइड्रोजन जुड़ जा रहा है, क्या बनेगा? एल्केन की फॉर्मेशन हो रही है। ठीक, तो जब हम हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन पर आते हैं और ज़रा इसके बारे में समझते हैं कि इस पर क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और क्या-क्या नए क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो ज़रा यहाँ पर पहली बात रिएक्शन पर आते हैं फिर से एक बार। एल्कीन लिया गया, हाइड्रोजन का एक मोल लिया गया, ध्यान दीजिए एक मोल हाइड्रोजन, ठीक, रिएक्शन कराई गई, एल्केन बन गया। कैसे हुई होगी रिएक्शन? पाई बॉन्ड टूटा होगा, हाइड्रोजन जुड़ा होगा, पाई बॉन्ड टूट गया, हाइड्रोजन जुड़ गया, यानी कि एल्केन की फॉर्मेशन हो गई। पहला क्वेश्चन यहाँ पर यह बन सकता है कि यहाँ पर आखिर हाइड्रोजन के कितने मोल लिए जाएंगे। भाई तुमको पाई बॉन्ड तोड़ना है तो जितने मोल पाई बॉन्ड होंगे उतने मोल हाइड्रोजन लोगे, क्योंकि एल्कीन में एक पाई बॉन्ड होता है तो एक पाई बॉन्ड है तो एक हाइड्रोजन लोगे, one mole of H two. ठीक है, for one mole of alkene you will take one mole of H two. ठीक, दूसरी बात यह है कि हाँ ये रिएक्शन किसकी प्रेजेंस में कराई जाती है, तो निकिल ले लेते हैं, प्लैटिनम ले लेते हैं, पैलेडियम ले लेते हैं, राने निकिल ले लेते हैं, तमाम सारी ये जो मेटल्स होते हैं ये लिए जा सकते हैं। ऑब्लिक लगा होने का मतलब इनमें से कोई ले सकते हो, ठीक है, मतलब इनमें से कोई एक लिया जा सकता है और एल्केन की फॉर्मेशन हो जाएगी। तीसरा क्वेश्चन ये है कि जब यहाँ पर निकिल लिया जाता है तो यहाँ पर टेम्परेचर क्या होता है, पूछा जा चुका है दो बार एफएमसी में, एक बार वर्धा में, जिपमर में, सभी जगह कि जब यहाँ पर निकिल लेते हैं तो टेम्परेचर कितना होता है, तो निकिल लेते हैं तो टेम्परेचर 200 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अलग-अलग एग्जाम में कई बार पूछा गया, इंक्लूडिंग एम्स पूछा जा चुका है इस रिएक्शन का नाम, तो इस रिएक्शन को कहा जाता है Sabatier Senderens reaction. Mind it, Sabatier Senderens reaction. देखो रिएक्शन पर जो कुछ भी बन सकता है वो सब हम लोग बात करें कि क्या-क्या पूछा जा सकता है। तो 200 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर और रिएक्शन का नाम क्या होगा, सबाटियर सेंड्रंस रिएक्शन।
नेक्स्ट, यहाँ पर अगर कहा जाए ये रिएक्शन कौन से प्रिंसिपल पर काम करती है, तो सरफेस केमिस्ट्री अगर आपने पढ़ा होगा तो सुना होगा वहाँ एक नाम आता है एडजॉर्प्शन। एडजॉर्प्शन, तो ये रिएक्शन एडजॉर्प्शन के प्रिंसिपल पर काम करती है, एडजॉर्प्शन के प्रिंसिपल पर। और उसी सरफेस केमिस्ट्री में हम लोग एक बात और पढ़ते हैं, जब किसी मेटल के सरफेस पर कोई गैस एडजॉर्ब होती है तो तो हम इसे एडजॉर्प्शन तो कहते ही हैं, साथ ही साथ इस प्रोसेस को हम ऑक्लूजन भी कहते हैं। मेटेलिक सरफेस पर जब कोई गैस एडजॉर्ब होती है तो उसे ऑक्लूजन भी कहा जाता है। यानी कि आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इस प्रोसेस को, इस रिएक्शन में जो प्रोसेस हो रही है, इस प्रोसेस को क्या बोलोगे, तो इस प्रोसेस को हम लोग कह सकते हैं ऑक्लूजन। ठीक। अच्छा, अगर कहा जाए यहाँ पर मेटल जो है वो हाइड्रोजन को क्यों एडजॉर्ब कर रहा है, तो मेटल हाइड्रोजन को एडजॉर्ब कर रहा है just to activate H H bond. Metal जो होगा वो हाइड्रोजन को एडजॉर्ब करेगा just to activate H H bond. ठीक है, तो एच एच बॉन्ड को एक्टिवेट करने के लिए एच टू में हाइड्रोजन हाइड्रोजन बॉन्ड होगा भाई, एच टू में ऐसे बॉन्ड होगा कि नहीं? ठीक। अच्छा, यहाँ पर मैंने अभी बताया कि निकिल लोगे तो टेम्परेचर 200 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, लेकिन प्लैटिनम पैलेडियम अगर लोगे तो आप देख सकते हैं ये रिएक्शन कम टेम्परेचर पर, यानी कि रूम टेम्परेचर पर ही हो जाएगी। ठीक, लिखा हुआ relatively higher temperature and pressure are required with nickel catalyst. ठीक है, तो जब यहाँ प्लैटिनम पैलेडियम वगैरह लोगे तो ये रिएक्शन जो होगी वो रूम टेम्परेचर पर ही हो जाएगी। अच्छा, इसके अलावा अगर देखा जाए तो इसके अलावा एक बात ये ध्यान रखिए कि अगर यहाँ पर आपसे कहा जाए कि ये जो मेटल लिए जा रहे हैं ये मेटल मेटालिक फॉर्म में लें तो रिएक्शन ज़्यादा तेज़ी से होगी, या इसको फाइनली डिवाइडेड स्टेट में लें तब ज़्यादा फास्ट होगी। तो जब finally divided state, finally divided state का मतलब होता है पाउडर का फॉर्म में है, कोई भी चीज़ अपने फाइनली डिवाइडेड स्टेट में होती है तो सरफेस एरिया ज़्यादा होता है, और सरफेस एरिया ज़्यादा होगा तो एडजॉर्प्शन ज़्यादा होगा, और एडजॉर्प्शन पर ही तो ये रिएक्शन वर्क कर रही है। अगर एडजॉर्प्शन ज़्यादा होगा तो ये रिएक्शन फास्ट हो जाएगी। ठीक, तो बताइए यहाँ पर देखने में लग रहा है दो तीन चार लाइनें, लेकिन आप देखिए दो तीन चार लाइनों पर हम लोगों ने दस पंद्रह क्वेश्चन की बात की कि नहीं की, है ना? दस पंद्रह क्वेश्चन की बात हुई। अब आप में से किसी को भी इन क्वेश्चंस पर अगर कोई डाउट हो तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जल्दी से मैं देख रहा हूँ। अगर किसी को भी कुछ भी पूछना हो आप पूछ सकते हैं, और अगर कुछ ना पूछना हो तो हम लोग फिर जल्दी से नेक्स्ट रिएक्शन पर आगे बढ़ते हैं।
अगर सब कुछ क्लियर है यस लिख दीजिए, और कुछ पूछना अगर है तो जो पूछना है वो लिख सकते हैं। ठीक है भाई, ठीक, आगे कंटिन्यू किया जाए। चलो भाई, यहाँ देख रहे हो एल्काइन है, तो एल्काइन में हाइड्रोजन के कितने मोल लिए जा रहे हैं? दो मोल लिए जा रहे हैं। तो यहाँ से बात ध्यान रखिए, अगर दो पाई बॉन्ड होंगे तो दो मोल लोगे, और अगर एक पाई बॉन्ड होगा तो एक मोल लोगे हाइड्रोजन का। ठीक, चलो आगे आते हैं। फ्रॉम एल्किल हैलाइड, देखो एल्किल हैलाइड का हम रिडक्शन कर दें तो रिडक्शन का मतलब यहाँ पर फिलहाल समझिए, एल्किल हैलाइड का रिडक्शन का मतलब है, एल्किल हैलाइड के रिडक्शन का मतलब है हैलोजन हटा दो हाइड्रोजन लगा दो। तो तमाम सारे रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं जिनकी प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। जस्ट लाइक यहाँ पर जिंक एच प्लस ले सकते हो, और भी तमाम सारे lithium aluminium hydride, N A B H four, triphenyl tin hydride, कई सारी चीज़ें ली जा सकती, तमाम रिएजेंट होते हैं। ठीक, लेकिन चलो ज़रा पहले हम यहाँ थोड़ी सी बात कर लें, थोड़ी सी बात ये कर लें कि रिडक्शन सारे एल्किल हैलाइड का कराते हैं एक्सेप्ट फ्लोराइड्स। फ्लोराइड्स का रिडक्शन हम अवॉइड करते हैं। ठीक है, फ्लोराइड का रिडक्शन क्यों अवॉइड करते हैं? क्योंकि वहां पर R F, R F bond energy बहुत ज़्यादा होगी, और जब आर एफ बॉन्ड एनर्जी बहुत ज़्यादा होगी तो समझ सकते हो आर एफ बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा होगी तो उसको तोड़ना मुश्किल होगा। मुश्किल होगा तो हम कहते हैं कि यहाँ पर आर एफ को छोड़कर, तो हो सकता है आपसे एक क्वेश्चन सीधे यही पूछ लिया जाए, चार एल्किल हैलाइड लिख दिया जाए, पूछा जाए किसका रिडक्शन डिफिकल्ट होगा, तो जहां एल्किल फ्लोराइड होगा वहां पर बोलोगे कि रिडक्शन विल बी डिफिकल्ट। ठीक है, ठीक है, रिडक्शन में मैंने बताया कि रिडक्शन में जैसे जिंक एच प्लस ले लिया, ठीक है, यहीं पर आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या N A B H four या ट्राइफेनिल टिन हाइड्राइड, बहुत सारे रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं, ये सब चीज़ें ली जा सकती हैं। Zinc copper alcohol, aluminium mercury alcohol, ये सब चीज़ें ली जा सकती हैं। ठीक है, अब आ जाइए एल्किल हैलाइड On treatment with sodium metal. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी ज़रा बात कर ली जाए, ये किस रिएक्शन की बात हो रही है, वुर्ट्ज रिएक्शन की बात हो रही है। तो वुर्ट्ज रिएक्शन की बात हो रही है तो बेटा ज़रा वुर्ट्ज रिएक्शन पर अब मैं आपको सारी बातें बोल दे रहा हूँ, ध्यान से सुनो। एल्किल हैलाइड के दो मोल लिए जाते हैं सोडियम के साथ ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, कपलिंग हो जाती है, बन जाता है आर आर, यानी कि एल्केन की फॉर्मेशन हो जाती है। मतलब ये एक कपलिंग रिएक्शन है, यानी कि दो एल्किल ग्रुप इसमें जुड़ते हैं तो ये एक कपलिंग रिएक्शन है। अब यहाँ पर पॉइंट वाइज बात समझिए। सबसे पहली बात मैकेनिज्म, तो यहाँ पर फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होती है। दूसरी बात अगर कहा जाए कि यहाँ पर कौन सी एल्केन हम बना, बना नहीं सकते, ध्यान दीजिए, तो आंसर होगा सी एच फोर। कौन सी एल्केन बना नहीं सकते, आंसर होगा सी एच फोर, क्योंकि कपलिंग रिएक्शन है। तो कपलिंग रिएक्शन है तो कम से कम दो कार्बन की एल्केन तो बनेगी ही, एक कार्बन की एल्केन नहीं बनेगी। तो कौन सी एल्केन हम नहीं बना सकते, तो आंसर होगा सी एच फोर। ठीक, फिर यहीं पर अगर इसके आगे कहा जाए कि कौन सी एल्केन नहीं बना सकते, तो ठीक है, आंसर हो गया सी एच फोर। अब इसके आगे अगर कहा जाए कि हम एक एल्किल हैलाइड लेना प्रीफर करते हैं, मतलब एक तरह का एल्किल हैलाइड या दो तरह के, तो हम प्रीफर करते हैं एक तरह का एल्किल हैलाइड लिया जाए, क्योंकि अगर एक तरह का एल्किल हैलाइड लोगे तो सिर्फ एक एल्केन बनेगी, दो तरह के एल्किल हैलाइड लोगे तो कई सारे एल्केन्स बनेंगे, मिक्सचर बन जाएगा, और जब मिक्सचर बन जाएगा तो फिर फाइनली उनको सेपरेट करना भी एक प्रॉब्लम होगी। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक तरह का एल्किल हैलाइड लेते हैं। जब आप एक ही एल्किल हैलाइड लेंगे तो जो एल्केन बनेगी वो कौन सी बनेगी, आर आर। जब आप आर एक्स लोगे तो क्या बनेगा, आर आर। आर आर को क्या कह सकते हैं, सिमेट्रिकल एल्केन, यानी कि वो जो रिएक्शन से हम किस तरह के एल्केन बनाना पसंद करते हैं, सिमेट्रिकल एल्केन। वो जो रिएक्शन से हम कौन सी एल्केन बनाना पसंद नहीं करते हैं, अनसिमेट्रिकल एल्केन। तो हम अनसिमेट्रिकल एल्केन को बनाना पसंद नहीं करते, प्रेफर नहीं करते। ध्यान दीजिए, अनसिमेट्रिकल एल्केन को हम बनाना प्रेफर नहीं करते। ऐसा नहीं है कि हम अनसिमेट्रिकल एल्केन बना नहीं सकते, बना सकते हैं, लेकिन अनसिमेट्रिकल एल्केन हम बनाना प्रेफर नहीं करते, अवॉइड करते हैं। जैसे अक्सर होता है कि क्वेश्चन पूछा जाए, जैसे मैं ही पूछता हूँ रैपिड फायर वगैरह में कि वो रिएक्शन से कौन सी एल्केन नहीं बना सकते, तो कई बार लोग लिख देते हैं अनसिमेट्रिकल एल्केन नहीं बना सकते का मतलब है मीथेन नहीं बना सकते, और नहीं बनाना चाहते ये हमारी प्रेफरेंस वाली बात हो गई। तो नहीं बनाना चाहते तो नहीं बनाना चाहते का मतलब होगा, फिर यहाँ पर उसका आंसर होगा अनसिमेट्रिकल एल्केन। तो डिफरेंस दोनों का समझिए, ठीक है।
देखो यहाँ पर वही बात लिखी हुई है जो हम लोग कर चुके पहले ही कि अगर दो डिफरेंट एल्किल हैलाइड होंगे तो क्या होगा। ठीक, तो ज़रा एक बार देख तो लें ही कि क्या हो रहा है। दो डिफरेंट एल्किल हैलाइड, मान लो ले लिया आर एक्स और ले लिया आर डैश एक्स। तो आप एक बात बताओ, आर एक्स जब टूटेगा तो यहाँ से आर फ्री रेडिकल बनेगा, आर डैश एक्स जब टूटेगा तो यहाँ से आर डैश फ्री रेडिकल बनेगा। तो एल्केन जो बनेगी, आर फ्री रेडिकल अपने ही जैसे दूसरे फ्री रेडिकल के साथ जुड़ जाए तो क्या बना देगा, आर आर बना देगा। ठीक, आर डैश फ्री रेडिकल अपने ही जैसे दूसरे फ्री रेडिकल के साथ जुड़ जाए तो क्या बना देगा, आर डैश आर डैश बना देगा। और जब आर फ्री रेडिकल और आर डैश फ्री रेडिकल आपस में जुड़ेंगे तो आर आर डैश बन जाएगा। तो बताइए कितनी पॉसिबिलिटीज दिखाई दे रही हैं, टोटल तीन एल्केन दिख रही कि नहीं। तो यहाँ पर अगर दो डिफरेंट एल्किल हैलाइड लोगे तो इस तरह से तीन एल्केन बनने की पॉसिबिलिटी दिखाई दे रही है। अगर दो डिफरेंट एल्किल हैलाइड लेंगे तो तीन एल्केन बनने की पॉसिबिलिटी दिखाई दे रही है। ठीक है, अब आ जाइए फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड। तो कार्बोक्सिलिक एसिड के दो मेथड हैं। एक मेथड है मतलब डीकार्बोक्सिलेशन है, तो एक तो डीकार्बोक्सिलेशन कराते हैं सोडा लाइम की प्रेजेंस में, और दूसरा जो डीकार्बोक्सिलेशन होता है वो इलेक्ट्रोलिसिस के थ्रू होता है। ठीक, तो पहले हम बात करते हैं सोडा लाइम की प्रेजेंस में। ठीक है, सोडा लाइम की प्रेजेंस में जब हम किसी एसिड के सॉल्ट को सोडा लाइम के साथ हीट करते हैं तो क्या मिल जाता है हमें, एल्केन। एक कार्बन कम होता है एल्केन में, रिएक्टेंट के कंपैरिजन में प्रोडक्ट में एक कार्बन कम होता है। यहाँ दो कार्बन है तो यहाँ एल्केन में कितना कार्बन है, एक कार्बन है। तो रिएक्टेंट के कंपैरिजन में प्रोडक्ट में एक कार्बन कम होता है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन तो ये हो गया, यानी कि यहाँ पर देखो लिखा हुआ है one carbon atom less than the carboxylic acid. जो एल्केन बनती है वहाँ पर एक कार्बन एटम कम होता है कार्बोक्सिलिक एसिड के कंपैरिजन में। दूसरा क्वेश्चन, सोडा लाइम क्या होता है? सोडा लाइम होता है N A O H plus C A O। तो इन दोनों को मिलाकर कहा जाता है सोडा लाइम, इनको सोडा लाइम बोला जाता है। ठीक है, तो अब मैं यहीं पर आपसे अगर पूछूं, जैसे यहाँ दिया हुआ था एसिटिक एसिड का सॉल्ट था, एसिटिक एसिड में दो कार्बन होते हैं, तो एल्केन कितने कार्बन की बनी, एक कार्बन की, यानी कि मीथेन। अगर एसिड में तीन कार्बन होते तो एल्केन दो कार्बन की बनती, अगर पांच कार्बन होते एसिड में तो एल्केन चार कार्बन की बनती। अच्छा, आप ज़रा मुझे बताइए सोडियम फॉर्मेट, अगर सोडियम फॉर्मेट हम लोग ले लें, ठीक है, H C O O N A, और सोडियम फॉर्मेट का डीकार्बोक्सिलेशन करा दिया जाए तो बेटा सोडियम फॉर्मेट का जब डीकार्बोक्सिलेशन कराओगे तो क्योंकि यहाँ पर एक कार्बन है तो यहाँ पर आपको कोई एल्केन नहीं मिलेगी, यहाँ पर आपको हाइड्रोजन गैस मिलती है। ठीक, तो सोडियम फॉर्मेट का डीकार्बोक्सिलेशन करोगे then you will get hydrogen gas. Hydrogen gas आपको यहाँ पर मिलती है। अब देखो पूछा जा रहा है sodium salt of which acid, sodium salt of which acid will be needed for the preparation of propane. Propane बनाने के लिए सोडियम सॉल्ट का कौन सा एसिड लिया जाए, क्या आप लोग बता सकते हो? जल्दी बताइए। प्रोपेन बनाने के लिए सोडियम सॉल्ट का कौन सा एसिड लिया जाए, जल्दी बताइए। आदिति, ब्यूटेनोइक, कविता, सत्यांशु, प्रत्यूष, एकदम सही है। चार कार्बन का एसिड होना चाहिए, चार कार्बन का एसिड यानी कि ब्यूटेनोइक एसिड, है ना, बिल्कुल सही है। तो ब्यूटेनोइक एसिड, चार कार्बन का एसिड, ठीक। अब अभी हम लोगों ने बात की इलेक्ट्रोलिसिस का दूसरा मेथड। तो बेटा इलेक्ट्रोलिसिस का दूसरा मेथड होता है उसको मतलब वो डीकार्बोक्सिलेशन का दूसरा मेथड, डीकार्बोक्सिलेशन का जो दूसरा मेथड है वो होता है इलेक्ट्रोलिसिस के द्वारा। इलेक्ट्रोलिसिस के द्वारा जिसको कहा जाता है कोलबेज इलेक्ट्रोलिटिक प्रोसेस। तो ये है कोलबेज इलेक्ट्रोलिटिक प्रोसेस। यहाँ पर हम क्या लेते हैं जरा ध्यान दीजिए, an aqueous solution of sodium और potassium salt of a carboxylic acid, है ना। कार्बोक्सिलिक एसिड का हम सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट लेते हैं, लेकिन मीडियम यहाँ कैसा होता है, एक्वस मीडियम होता है। तो यहाँ पर हम एक्वस मीडियम लेते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर ये ध्यान रखो कि यहाँ पर जब हम एक्वस मीडियम लेंगे तो होगा क्या, जब हम एक्वस मीडियम लेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगी एल्केन। एल्केन हमें कहाँ पर मिलेगी? तो बेटा यहाँ पर हमें एल्केन मिलती है एनोड पर, एल्केन मिलती है एनोड पर, ठीक। साथ ही साथ एनोड पर एल्केन के साथ और क्या मिलता है? तो एनोड पर एल्केन के साथ मिलता है CO2, carbon dioxide. तो इसको हम इस तरीके से याद रख सकते हैं कि कार्बन वाली चीज़ें एनोड पर मिलती हैं। तो एल्केन के साथ क्या मिलेगा एनोड पर? CO2। Cathode पर क्या मिलता है? Hydrogen gas. कैथोड पर हाइड्रोजन गैस हमको मिलती है, ठीक। अच्छा, आप बात करें मैकेनिज्म की, तो वही free radical mechanism. Free radical mechanism मतलब कैसे प्रोडक्ट बनाओगे? तो प्रोडक्ट देखो यहाँ बनाते हुए दिखाया गया है। जो भी सॉल्ट है तुम क्या कर दो, ठीक है, कार्बोक्सी ग्रुप हटा दो, इसको हटा दो, और यहाँ पर फ्री रेडिकल बन गया। कौन सा फ्री रेडिकल बना? Methyl free radical. तो कितने मैथिल फ्री रेडिकल? एक मैथिल फ्री रेडिकल तो बनेगा नहीं, बहुत सारे मैथिल फ्री रेडिकल बनेंगे। और जब बहुत सारे मैथिल फ्री रेडिकल बनेंगे तो जब ये आप बहुत सारे मैथिल फ्री रेडिकल लोगे तो मैथिल मैथिल आपस में जुड़ेगा तो एल्केन बना देगा इस तरीके से कि नहीं? तो अब आप ज़रा मुझे कुछ बातों का आंसर दीजिए। जैसे ये भी एक कपलिंग रिएक्शन है, अब ये भी एक कपलिंग रिएक्शन है, तो क्या यहाँ पर ये एक कपलिंग रिएक्शन है, तो क्या यहाँ पर हमको इस कपलिंग रिएक्शन में क्या यहाँ पर एक कार्बन की एल्केन फॉर्म होगी? नहीं होगी। वही जो वुर्ज में याद किया था वो सब बातें यहाँ वैलिड रहेंगी, यानी कि यहाँ मीथेन नहीं बना सकते, यानी कि यहाँ पर सिमेट्रिकल एल्केन बनाना प्रेफर करते हैं, एक एसिड का सॉल्ट लेना प्रेफर करते हैं, क्योंकि अगर दो अलग अलग एसिड का सॉल्ट लोगे तो आपको मिक्सचर ऑफ एल्केन मिल जाएगी, अनसिमेट्रिकल एल्केन मिल जाएगी। तो हम अनसिमेट्रिकल एल्केन बनाना प्रेफर नहीं करते हैं, है ना। सिमेट्रिकल एल्केन बनाना हम प्रेफर करते हैं, अनसिमेट्रिकल एल्केन को बनाना हम प्रेफर नहीं करते हैं। मीथेन को हम यहाँ पर बना नहीं सकते, बना ही नहीं सकते, ठीक। अच्छा, अब यहीं पर थोड़ी सी बात ऐसी कर ली जाए कि इसमें ऑर्गेनिक और फिजिकल chemistry चलो मिला दी जाए। ऑर्गेनिक और फिजिकल chemistry, मान लो बेटा आपको ये बात बोली जाए कि यहाँ पर ये जो रिएक्शन है, इस रिएक्शन में, इस रिएक्शन में ज़रा ये बता दीजिए कि यहाँ पर क्या दो तरीके के कैटायन हमारे पास हैं। अगर देखा जाए Na plus भी प्रेजेंट होगा और H plus भी प्रेजेंट होगा। कैसे? यहाँ सॉल्ट है, मान लो सोडियम सॉल्ट है तो Na plus present होगा, और यहाँ पर क्योंकि वाटर है तो वाटर से H plus भी आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं कैथोड पर हमें सोडियम नहीं मिल रहा है, सोडियम मेटल नहीं मिल रहा है कैथोड पर, कैथोड पर हमें मिल रही है हाइड्रोजन गैस। तो कैथोड पर हाइड्रोजन गैस क्यों मिल रही है? तो एक स्टेटमेंट में बोल रहा हूँ, आप मुझे यस नो में आंसर करिए। कैथोड पर हाइड्रोजन गैस इसलिए मिल रही है क्योंकि H plus का रिडक्शन पोटेंशियल Na plus से ज़्यादा होता है। जल्दी से यस नो में आंसर करिए। कैथोड पर हमें हाइड्रोजन गैस इसलिए मिल रही है क्योंकि H plus का रिडक्शन पोटेंशियल Na plus से ज़्यादा होता है। बिल्कुल सही, एकदम ठीक, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, <coughs> एकदम ठीक, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो रिडक्शन पोटेंशियल जो होता है भाई, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा वही रिड्यूस होगा। अब क्योंकि यहाँ पर H plus का रिडक्शन हो रहा है, तो क्योंकि यहाँ पर H plus reduce हो रहा है तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, H plus का रिडक्शन हो रहा है, इसलिए हमें हाइड्रोजन गैस मिलेगी। ठीक है, चलो भाई। अच्छा ये बता दो, यहाँ पर रिजल्टिंग सोल्यूशन एसिडिक होगा, बेसिक होगा, न्यूट्रल होगा, क्या होगा यहाँ पर? तो रिजल्टिंग सोल्यूशन यहाँ पर होगा basic, resulting solution will be basic. तो pH greater than 7, resulting solution basic, pH greater than 7। देखिए कल मैंने आपसे कहा था कि आप रिएक्शन स्टार्ट हो जाएँगी। अभी तक जितना पोर्शन हुआ था वो सीधे सीधे क्वेश्चन वाला था, अब रिएक्शन इंपॉर्ट, अ, स्टार्ट होंगी, और जब रिएक्शन वाला पोर्शन स्टार्ट होता है तो वहाँ पर ncert डिकोडिंग का, ncert को समझने की इंपॉर्टेंस और बढ़ जाती है कि ncert में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ चुका है और कहाँ कहाँ से नए क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे अभी आज हम ये एल्केन पूरा कंप्लीट करेंगे तो हमारा saturated हाइड्रोकार्बन कंप्लीट हो जाएगा, आप लोग आंसर दे दोगे। ठीक है, कल हम लोग बात करेंगे एल्कीन एल्काइन की, तो आप समझ सकते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ एक पाई बॉन्ड आ जाता है, मैकेनिज्म वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो वहाँ पर और ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। इनफैक्ट आप देखते भी होंगे करीब करीब हर साल क्वेश्चन पूछा ही जाता है, है ना। तो इन चीज़ों पर एल्कीन अल्काइन इन पर तो क्वेश्चन इसीलिए पूछा जाता है क्योंकि इनकी इंपॉर्टेंस काफ़ी है। तो इसीलिए देखिए मैंने सब कुछ एक लेक्चर में नहीं रखा, इसलिए अलग सैचुरेटेड अलग, अनसैचुरेटेड अलग, एरोमेटिक अलग, जिससे कि आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाए चीज़ें, कोई ओवरलैपिंग ना हो कि बहुत जल्दी जल्दी किया और आपको ओवरलैपिंग हो गई। क्लास में ही साथ के साथ हम लोग तैयार कर लें, उससे अच्छा कुछ नहीं है, है ना। बेस्ट यही होता है कि क्लास में तैयार होता जाए। तो तैयार हो रहा है भाई क्लास में सबका?
क्योंकि बस अभी थोड़ी देर में प्रिपरेशन कंप्लीट करके मैं क्वेश्चन पूछूंगा, उसके बाद फिर मैं प्रॉपर्टीज़ पर आऊँगा, है ना। तो इसलिए एकदम चीज़ें तैयार होनी चाहिए। अब देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, methane can not be prepared by this method, why. तो क्या अलग क्या बात है, मीथेन को नहीं बना सकते इस मेथड से, और हमें पता है हम क्यों नहीं बना सकते, क्योंकि यहाँ कपलिंग रिएक्शन है, जुड़ रही हैं दो चीज़ें, जुड़ रही हैं दो चीज़ें, तो यहाँ पर मीथेन कैसे बनेगा, मीथेन तो नहीं बन पाएगा। तो इस तरीके से देखा जाए बेटा तो अब हमारा बेसिक पार्ट और प्रिपरेशन मेथड कंप्लीट हो गया। अब इसके आगे अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, बस थोड़ी ही देर में करने जा रहे हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और केमिकल प्रॉपर्टीज़। लेकिन उसके पहले पहले मैं चाहता हूं कि एक बार आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो अगर सब लोग चाहते हैं कि मैं क्वेश्चन पूछूं तो जल्दी से येस लिख दीजिए, जिससे कि क्वेश्चन स्टार्ट किया जाए। अगर आप लोग तैयार हैं तो येस लिख दीजिए, और अगर आप मान लीजिए दस बीस तीस सेकंड चाहते हैं एक बार देखना ncert, तो देख भी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ भाई तैयार हैं सब लोग? तो तैयार हैं तो चलो भाई जल्दी से फिर पूछता हूँ। और बेटा बस ये ध्यान रखो कि क्वेश्चन पूछा जाए तो बस एकदम आराम से, बिल्कुल आराम से आंसर करिएगा। हाँ बेटा आज saturated हाइड्रोकार्बन ही है अभी, हालांकि प्रॉपर्टीज़ बची हुई अभी मैं डिस्कस करूंगा, अभी सेशन एंड नहीं हो रहा है। आज तो saturated हाइड्रोकार्बन है ना, तो saturated हाइड्रोकार्बन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलो भाई आगे बात की जाए। तो अब आगे बात की जाए तो ज़रा क्वेश्चन पर आते हैं। तो बताइए अर्थ क्रस्ट के नीचे जो क्रूड ऑयल पाया जाता है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पाए जाते हैं, उसको एक गैस कवर करके रखती है, उसको हम क्या कहते हैं? उस गैस को हम क्या कहते हैं जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो।
नेचुरल गैस, बहुत बढ़िया, नेचुरल गैस एकदम ठीक। नेचुरल गैस मतलब सी एच फोर, ठीक है, क्योंकि वो नेचुरल गैस होती है, उसी को जब कंप्रेस करते हैं तो कंप्रेस करने के बाद उसको कहते हैं compressed natural gas. Main constituent of L N G is, जल्दी से आंसर लिखो। Main constituent of L N G is, जल्दी से आंसर लिखिए। Main constituent of L N G, बिल्कुल सही, एल एन जी यानी कि लिक्विफाइड नेचुरल गैस। तो लिक्विफाइड नेचुरल गैस है तो क्या होगा, सी एच फोर, ठीक, एकदम ठीक है, सी एच फोर। अच्छा नेक्स्ट मैं बोल रहा हूं, अब आप येस नो में आंसर करो। Coal gas is obtained by destructive distillation of coal. Coal gas is obtained by destructive distillation of coal. Yes और नो? क्या बात भाई, बहुत बढ़िया, सब लोग एकदम सही सही आंसर दे रहे हैं, ठीक। Next, first three members of alkane, first three members of alkane can be represented by only one structure. First three members of alkane series can be represented by only one structure. Yes or no? Yes, very good. ठीक है, इस बात से हमें क्या समझ में आता है? इस बात से ये समझ में आता है कि इसका मतलब है कि only one structure, that means कि यहाँ पर आइसोमेरिज्म नहीं होती है। यानी कि चेन आइसोमेरिज्म शो करने के लिए मिनिमम कार्बन कितने चाहिए एल्केन को, जल्दी से बता दो। चेन आइसोमेरिज्म शो करने के लिए एल्केन को मिनिमम कितने कार्बन चाहिए? क्या बात है, देखो आंसर बिल्कुल ऐसे ही आना चाहिए। इतना तेज आंसर आ रहा है कि मैं नाम पढ़ भी नहीं पा रहा हूँ और आंसर ऐसे ही आना चाहिए। फोर, ठीक, बिल्कुल सही। अच्छा बताइए, पेंटेन पांच कार्बन होता है पेंटेन, तो पेंटेन के कितने चेन आइसोमर पाए जाते हैं? पेंटेन में कितने चेन आइसोमर पाए जाते हैं? तीन, बिल्कुल सही। अच्छा इसी क्वेश्चन को मान लो दूसरे वे में पूछा जाए, आपसे पूछा जा सकता है पेंटेन के कितने डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बनाए जा सकते हैं। <coughs> पेंटेन के कितने डिफरेंट स्ट्रक्चर बनाए जा सकते हैं? जितने आइसोमर उतने ही डिफरेंट स्ट्रक्चर, है ना? तो जितने आइसोमर उतने ही डिफरेंट स्ट्रक्चर। बहुत बढ़िया, ठीक। ये समझ में आ रहा है आपकी, आप लोगों को चीज़ें एकदम तैयार होती जा रही हैं, ये होती है बात। नेक्स्ट स्टेटमेंट यस नो बताइएगा। All members, all members of a alkane homologous series can be represented by same molecular formula. Alkane की होमोलोगस सीरीज के सभी मेंबर्स को सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूले से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। भाई बहुत सारे आंसर ट्रू वाले आ रहे हैं और थोड़े से आंसर नो वाले आ रहे हैं, फॉल्स वाले आ रहे हैं। ठीक, तो मैं आपको बता दूं, अभी उस दिन भी बताया था, आज मैं फिर से बता रहा हूं, हो सकता है कुछ नए लोग हों जो जिन्होंने उस दिन क्लास ना की हो इसलिए गलत हो रहा हो। अगर कहा जाए सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला तो ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि बताइए जब होमोलोगस सीरीज के अलग-अलग मेंबर होंगे तो उनमें कार्बन हाइड्रोजन बदलता जाएगा और कार्बन हाइड्रोजन बदलेगा तो बेटा मॉलिक्यूलर फार्मूला भी तो बदल जाएगा। तो सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला नहीं होगा, सेम जनरल मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा। सेम जनरल फार्मूला कहो या सेम जनरल मॉलिक्यूलर फार्मूला। जिन लोगों ने लास्ट क्लास, पहले वाली क्लास की थी जिसमें ये कराया था, मुझे लगता है उनमें से किसी ने भी आज ये गलत नहीं किया होगा, क्योंकि ncert में मैंने अंडरलाइन भी कराया था कि कहाँ से क्वेश्चन बनेगा, इस तरह से पूछा जा सकता है। ठीक, अच्छा बताइए आइसोपेंटेन के कितने मोनोक्लोरो प्रोडक्ट पॉसिबल हैं? आइसोपेंटेन के कितने मोनोक्लोरो प्रोडक्ट्स पॉसिबल हैं? चार। बहुत बढ़िया। अच्छा चलो जल्दी से एक बात बताओ, एक बात अब ये बता दो जल्दी से कि अगर नेमिंग करनी है एल्केन की तो आइसो या नियो के लिए अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में उसको कंसीडर करते हैं या नहीं? आइसो नियो को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में कंसीडर किया जाता है या नहीं? तेजी से आंसर आना चाहिए जैसे अभी तक आ रहा था।
ज़्यादातर लोगों ने लिखा है येस, एक दो लोगों ने लिखा है नो। तो जिन लोगों ने नो लिखा है उनके लिए एक अच्छी बात ये है कि उनको अब ये चीज़ तैयार हो जानी चाहिए कि, कि आंसर होगा येस। ठीक है, अच्छी बात इसलिए है क्योंकि ये क्वेश्चन मान लो अगर एग्ज़ाम में आता तो आपसे गलत हो जाता, आपने यहाँ गलत कर दिया तो अब एग्ज़ाम में गलती नहीं होगी, तो क्या हो जाएगा येस। ठीक है, चलो भाई। अच्छा, सेकेंडरी टर्शरी को कंसीडर करते हैं कि नहीं करते? सेकेंडरी टर्शरी को कंसीडर नहीं करते हैं, है ना, सेकेंडरी टर्शरी को कंसीडर नहीं किया जाता। अच्छा, ये जो है, ये जो एग्जाम्पल्स हैं मैंने इन पर मार्क किया था, ये एग्जाम्पल बेटा ध्यान रखिएगा, आसान से नेमिंग के एग्जाम्पल हैं, लेकिन एक बार इसको कर ज़रूर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है। अच्छा, एल्केन में कार्बन कार्बन बॉन्ड और सी एच बॉन्ड में कौन, किसकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होती है? कार्बन कार्बन और सी एच बॉन्ड में किसकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगी? कार्बन कार्बन, अदिति एकदम सही, सी सी कार्बन कार्बन, बिल्कुल ठीक, एकदम ठीक है, ठीक ठीक है। अच्छा, अब आते हैं ज़रा प्रिपरेशन मेथड पर। तो प्रिपरेशन मेथड में बेटा ये बताइए जल्दी, जैसे हमने पहली बात की थी हाइड्रोजनेशन रिएक्शन, अगर एल्कीन है तो हाइड्रोजन के कितने मोल यूज़ होंगे? एल्कीन है तो हाइड्रोजन के कितने मोल यूज़ होंगे? एक मोल। और अगर एल्काइन है तो हाइड्रोजन के कितने मोल यूज़ होंगे? दो। ठीक है, यहाँ पर एब्जॉर्प्शन होता है या एडजॉर्प्शन? तो यहाँ पर क्या होगा? एडजॉर्प्शन, बिल्कुल ठीक। अच्छा, अगर आपसे कहा जाए क्या इस प्रोसेस को हम ऑक्लूजन कह सकते हैं, क्या इस प्रोसेस को ऑक्लूजन कहा जा सकता है, यस और नो? ठीक, ठीक है। अच्छा, एक स्टेटमेंट बोल रहा हूँ, आप ट्रू फॉल्स में बताइएगा, यस नो नहीं, ट्रू फॉल्स लिखिएगा, क्योंकि इसके लिए आप ये सभी लिख ही रहे हो, ट्रू फॉल्स। ठीक है, तो एक स्टेटमेंट ये है कि यहाँ पर मेटल हाइड्रोजन को एड्सॉर्ब करता है just to activate H H bond. Here metal adsorbs hydrogen just to activate H H bond. जल्दी से बताओ, जल्दी से।
ट्रू, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है, एकदम ठीक। अच्छा, यहीं पर अगर इसके हम आगे बढ़ जाएं तो reduction of alkyl halide, reduction of alkyl halide में हम किसका रिडक्शन अवॉइड करते हैं? R I, R B R, R C L, R F, किसका अवॉइड करते हैं? हाँ, एकदम ठीक, एकदम ठीक। और बेटा ये ध्यान भी रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा, वुर्ट्ज रिएक्शन से कौन सी एल्केन नहीं बना सकते? वुर्ट्ज रिएक्शन से कौन सी एल्केन नहीं बना सकते? बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, मीथेन। एक भी आंसर आज अनसिमेट्रिकल वाला नहीं आया, बिल्कुल सही, मीथेन, मीथेन नहीं बना सकते, ठीक। अच्छा, अगर आपसे ये कहा जाए, अगर आपको ये बोला जाए कि वुर्ट्ज रिएक्शन में कौन से एल्किल हैलाइड को अवॉइड किया जाता है, वन डिग्री, टू डिग्री या थ्री डिग्री? वुर्ट्ज रिएक्शन में कौन सा एल्किल हैलाइड अवॉइड करते हैं? One degree, two degree, three degree, किसे अवॉइड करते हैं? थ्री डिग्री, बिल्कुल ठीक, थ्री डिग्री, थ्री डिग्री को अवॉइड किया जाता है क्योंकि थ्री डिग्री के केस में एल्केन बनने के चांसेस कम और एल्कीन बनने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए उसको अवॉइड किया जाता है। अच्छा, डीकार्बोक्सिलेशन में N A O H plus C A O, N A O H plus C A O, इसको क्या नाम दिया जाता है? Soda lime. श्रेया वाजपेयी पहला आंसर, कविता, सुरभि त्रिपाठी, आरोही, रोहित कुमार, खुशी, हिमानी, ठीक, डॉक्टर एस एन, अमन, गजेंद्र गुप्ता, एकदम ठीक, बिल्कुल सही है। क्या हो जाता है? Soda lime. अच्छा, यहाँ पर एसिड के कंपैरिजन में एल्केन में एक कार्बन कम हो जाता है, एसिड के कंपैरिजन में एल्केन में एक कार्बन कम हो जाता है, यस और नो? ठीक, एक कार्बन कम हो जाता है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अगर कहा जाए कोलबेज इलेक्ट्रोलिटिक प्रोसेस को हम इलेक्ट्रोलिटिक डीकार्बोक्सिलेशन भी कहते हैं, यस और नो? कोलबेज इलेक्ट्रोलिटिक प्रोसेस को हम इलेक्ट्रोलिटिक डीकार्बोक्सिलेशन भी कहते हैं, यस और नो?
ठीक, एकदम ठीक है। <coughs> अच्छा, कोलबेज इलेक्ट्रोलिटिक प्रोसेस में कौन सी एल्केन नहीं बना सकते? कोलबेज इलेक्ट्रोलिटिक प्रोसेस में कौन सी एल्केन नहीं बना सकते? जल्दी से बताओ। C H four. Resulting solution acidic होगा, बेसिक होगा? रिजल्टिंग सॉल्यूशन एसिडिक या बेसिक? बेसिक, बहुत बढ़िया, एकदम ठीक। तो पीएच ग्रेटर देन सेवन होगी। अच्छा, हाइड्रोजन गैस कहाँ रिलीज होती है, कैथोड पर या एनोड पर? हाइड्रोजन गैस यहाँ कहाँ रिलीज होगी इस मेथड में, कैथोड पर या एनोड पर? कैथोड पर। हाइड्रोजन का रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होता है, इसलिए हाइड्रोजन का रिडक्शन होता है। हाइड्रोजन का रिडक्शन पोटेंशियल सोडियम से ज़्यादा होता है, इसलिए यहाँ हाइड्रोजन का रिडक्शन होता है और हमें हाइड्रोजन गैस मिलती है। यस। अच्छा, इसी बात को बात किया जाए अगर प्रेफरेंशियल डिस्चार्ज थ्योरी के टर्म में, जो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में ncert में दिया भी हुआ है शुरुआत में, तो अगर मैं कहूँ यहाँ पर H plus का डिपोजिशन पोटेंशियल कम होता है, H plus का डिपोजिशन पोटेंशियल कम होता है, इसलिए यहाँ पर हमें हाइड्रोजन गैस मिलती है। ट्रू या फॉल्स? H plus का डिपोजिशन पोटेंशियल कम होता है, इसलिए हमें हाइड्रोजन गैस मिलती है। ट्रू फॉल्स जल्दी बताओ क्या होगा? ठीक, बहुत बढ़िया, ट्रू, एकदम ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक आप लोगों ने बहुत अच्छे से आंसर किया है, आगे बढ़ा जाए और प्रॉपर्टीज पर आते हैं। प्रॉपर्टीज पर आते हैं तो एल्केन्स अभी शुरुआत में भी हम लोगों ने बात की थी, alkanes are almost non polar molecules. ठीक है, ऑलमोस्ट नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस बहुत कम होता है। एल्केन्स में कौन से फोर्सेस लगते हैं? Weak van der Waals force. Van der Waals force हमें पता है कैसे होते हैं, वीक फोर्सेस होते हैं। ठीक, याद रखने वाली बात है कि शुरू के चार मेंबर एक से चार, एक से चार कार्बन तक की जो एल्केन होती है वो गैस होती है। एक से चार कार्बन की एल्केन जो होती है वो गैस होती है। पाँच से सत्रह तक की जो होती है वो होती है लिक्विड, और अट्ठारह या उससे ज़्यादा की जो होती है वो क्या होती है, सॉलिड होती है। तो फिजिकल स्टेट याद होनी चाहिए। ये सब बातें कब की हो रही हैं, रूम टेम्परेचर की। तो रूम टेम्परेचर पर ऐसा होता है। ठीक, अब यहाँ पर अगर देखा जाए कि कहा जा रहा है what do you think about solubility of alkane in water based upon non polar nature of alkane. अब ये बात तो ठीक है क्योंकि एल्केन नॉन पोलर है और एल्केन एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो वाटर सॉल्युबिलिटी इसकी कम होती है, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात समझिए, अगर यहाँ पर कहा जाए आपसे बॉइलिंग पॉइंट, तो हमें पता है केमिकल बॉन्डिंग में भी हम पढ़ चुके हैं, एल्केन का बॉइलिंग पॉइंट देखना होता है तो पहला पॉइंट होता है मॉलिक्यूलर वेट, जितना ज़्यादा मॉलिक्यूलर वेट बॉइलिंग पॉइंट उतना ज़्यादा। दूसरा पॉइंट, मान लो मॉलिक्यूलर वेट सेम हो जाए, अगर मॉलिक्यूलर वेट सेम हो गया तो हम ये कहते हैं boiling point inversely proportional to branching, branching जितनी ज़्यादा होगी बॉइलिंग पॉइंट उतना कम होगा, ठीक है। अब यहाँ पर यही कहा जा रहा है petrol is a mixture of hydrocarbon and is used as a fuel for automobiles. Petrol lower fraction में है तो ड्राई क्लीनिंग के लिए भी यूज़ होता है, तो ये उसके यूजेस वगैरह लिखे हुए हैं। जैसे ग्रीस क्या है, तो ग्रीस है मिक्सचर ऑफ हायर एल्केन्स। तो ग्रीस क्या है, मिक्सचर ऑफ हायर एल्केन्स। तो ध्यान रखिए ग्रीस हो गया मिक्सचर ऑफ हायर एल्केन्स, ठीक। अच्छा, अब अगर आपसे कहा जाए कि एल्केन जो होते हैं हाइड्रोफिलिक होते हैं या हाइड्रोफोबिक होते हैं, भाई एल्केन क्योंकि नॉन पोलर है, नॉन पोलर होगा तो वो हाइड्रोफोबिक होगा, हाइड्रोफिलिक नहीं होगा। हाइड्रोफिलिक का मतलब होता है वाटर लविंग और हाइड्रोफोबिक का मतलब होता है जो वाटर से दूर भागे, उसको कहा जाता है हाइड्रोफोबिक, ठीक। तो उसको नाम दिया जाता है हाइड्रोफोबिक। अच्छा, हमें एक बात और पता ही है, बॉइलिंग पॉइंट जिस चीज़ का जितना कम होगा वो उतनी जल्दी वेपराइज होगा, उतनी जल्दी वेपराइज होगा तो हम कहते हैं वो उतना ज़्यादा वोलेटाइल होगा। तो एक बार क्वेश्चन पूछा गया था आईआईटी में, वहाँ पर तीन चार चीज़ें दी हुई थी जिनका बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर हम बता सकते थे, लेकिन उन्होंने बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर नहीं पूछा था, उन्होंने वोलेटाइल नेचर का ऑर्डर पूछा था। तो वोलेटाइल नेचर जो होता है वो बॉइलिंग पॉइंट का रिवर्स होता है, ठीक है। तो बॉइलिंग पॉइंट का जो होगा वो रिवर्स होगा वोलेटाइल नेचर। अब देखिए यहाँ पर वही बॉइलिंग पॉइंट डिस्कस किया गया जो हम लोगों ने अभी बात की, ठीक। अब आ जाइए केमिकल प्रॉपर्टीज पर।
जैसे शुरुआत में हम लोगों ने बात की थी कि जो एल्केन्स होते हैं इनकी रिएक्टिविटी बहुत कम होती है, तो एल्केन्स की रिएक्टिविटी बहुत कम होती है तो ये कहा जाता है कि इनके ऊपर जल्दी किसी oxidising agent, reducing agent, acid, base, इनमें से किसी भी चीज़ का इनके ऊपर असर नहीं पड़ता है। अब हम केमिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करने जा रहे हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज़ बहुत थोड़ी सी हैं लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट है। केमिकल प्रॉपर्टीज़ पर अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो एल्केन मोस्टली देते हैं फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, और एल्केन की फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है हैलोजिनेशन ऑफ एल्केन। तो हैलोजिनेशन ऑफ एल्केन ये कब होती है? ये 573 से 773 केल्विन या डिफ्यूज सनलाइट या अल्ट्रावायलेट लाइट की प्रेजेंस में होती है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि halogenation reaction occurs in presence of UV light और कहा जाए सनलाइट या कहा जाए हाई टेम्परेचर। ठीक, तो ये इस तरीके से, अ, रिएक्शन होती है। तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है हैलोजिनेशन का, मीथेन के क्लोरिनेशन की बात की गई है ये इस तरीके से। तो यहाँ पर मीथेन के क्लोरिनेशन पर एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि C H four plus C L two दे दिया जाए, तुम देख रहे हो C H three C L बना, सी एल टू फिर आ गया, C H two C L two बन गया, सी एल टू फिर आ गया, C H C L three बन गया, सी एल टू आ गया, सी सी एल फोर बन गया। यानी कि क्लोरीन अगर एक्सेस में होगी तो तुम्हें सी सी एल फोर मिलेगा, और अगर क्लोरीन यहाँ एक्सेस में नहीं होगी, यहाँ सी एच फोर एक्सेस में होगा तो क्या मिलेगा, C H three C L मिलेगा। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। भाई देख सकते हो ना, क्लोरीन अगर एक्सेस में है तो रिएक्शन आगे बढ़ती चली जाएगी, सी सी एल फोर मिल जाएगा। लेकिन अगर क्लोरीन एक्सेस में ना होती तो रिएक्शन यहीं रुक जाती या नहीं? तो यहाँ पर इस तरह से पूछा जाता है। कभी लिख देता है मीथेन के आगे एक्सेस, तो मीथेन एक्सेस में है तो क्लोरीन क्या हो गया, कम अमाउंट में है, तो इसका मतलब रिएक्शन वहीं रुक जाएगी, क्या मिलेगा, सी एच थ्री सी एल। और कभी-कभी सी एल टू के आगे लिख देते हैं एक्सेस, तो क्लोरीन अगर एक्सेस में है तो फाइनली सारे हाइड्रोजन हट जाएँगे and you will get C C L four. ठीक, तो यहाँ पर हमें सी सी एल फोर मिल जाएगा। अब बच्चों ये साथ के साथ याद होता जाना चाहिए। अब हम आते हैं ज़रा यहाँ पर इम्पॉर्टेंट पॉइंट पर, ऑर्डर ऑफ हैलोजिनेशन।
F two C L two B R two I two. कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं होगा जैसे पहले बहुत सारे एग्ज़ाम अलग अलग होते थे, तो कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं होगा जहाँ चार बार पांच बार ये क्वेश्चन ना पूछा गया हो। सभी एग्ज़ाम्स में बार बार पूछा जाता था, कई बार पूछा जाता था। तो यहाँ पर ऑर्डर ऑफ हैलोजिनेशन आप ध्यान रखिए। दूसरी बात यहीं पर यह भी पूछी जाती थी कौन सी हैलोजिनेशन रिएक्शन सबसे फास्ट होगी। तो समझ सकते हो जब ऑर्डर दिया हुआ, ऑर्डर में एफ टू सबसे पहले है तो फ्लोरिनेशन जो होगा वो सबसे फास्ट होगा। फ्लोरिनेशन सबसे फास्ट होगा और फ्लोरिनेशन जो होता है ये एक्सोथर्मिक होता है, हाईली एक्सोथर्मिक, यानी कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है। ठीक, फिर यहीं पर कहा जाता है replacement of hydrogen of alkane. Alkane के हाइड्रोजन के रिप्लेसमेंट की बात करें तो three degree, two degree, one degree, ठीक है, three degree, two degree, one degree, क्योंकि हाइड्रोजन हटने के बाद जितना स्टेबल फ्री रेडिकल बनता है हम कहते हैं रिप्लेसमेंट उतना आसान होता है। तो वन डिग्री में अगर हाइड्रोजन हटेगा तो वन डिग्री फ्री रेडिकल बनेगा, थ्री डिग्री से अगर हाइड्रोजन हटेगा तो थ्री डिग्री फ्री रेडिकल बनेगा। थ्री डिग्री फ्री रेडिकल जो होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है, इसलिए थ्री डिग्री से हाइड्रोजन का रिमूवल आसान होता है। बात समझ में आ रही है? याद तो सब आपको होगा ही। फिर यहीं पर आपसे ये पूछा जा सकता है कौन सी हैलोजिनेशन रिएक्शन सबसे ज़्यादा स्लो होगी, तो भाई जो सबसे आखिरी में लिखा वही क्या होगी, सबसे ज़्यादा स्लो होगी। फिर यह पूछा जाए कि कौन सी हैलोजिनेशन रिएक्शन रिवर्सिबल होगी। रिवर्सिबल होने का मतलब कि वो हो नहीं पा रही है, इधर जा रही फिर इधर आ जा रही, फिर इधर जा रही फिर इधर आ रही है, तो रिवर्सिबल कौन सी होगी, आई टू। देखो fluorination is too violent to be controlled. Too violent मतलब यहाँ बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है। और आयोडेशन देखा जाए तो आयोडेशन जो है ये बहुत स्लो है, स्लो है मतलब रिवर्सिबल है, ठीक। और इसको कराने के लिए oxidising agent just like H I O three और H N O three required होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन, तो काफ़ी सारी बातें बेटा हैं जो कि आप ध्यान रखो, पूछा जा सकता है, ठीक है। अब आ जाइए ज़रा मैकेनिज्म पे। तो मैकेनिज्म में ज़्यादा कुछ तो नहीं, मैकेनिज्म में ये याद रखो किसे कहते हैं चेन इनिशिएशन, किसे कहते हैं प्रोपोगेशन, किसे कहते हैं टर्मिनेशन। तो यहाँ पर ध्यान रखो जब रिएक्टेंट में कोई फ्री रेडिकल ना हो लेकिन प्रोडक्ट में फ्री रेडिकल हो तो उसे कहते हैं इनिशिएशन स्टेप, इनिशिएशन स्टेप, ठीक। इसका उल्टा कर दो, रिएक्टेंट में फ्री रेडिकल हो लेकिन प्रोडक्ट में ना हो उसे कहते हैं टर्मिनेशन स्टेप। इसका उल्टा क्या हो गया, टर्मिनेशन स्टेप, ठीक है। देखिए टर्मिनेशन स्टेप, ये देखिए, ये सब टर्मिनेशन स्टेप दिखाए गए हैं। और जब रिएक्टेंट में भी फ्री रेडिकल हो और प्रोडक्ट में भी फ्री रेडिकल हो, दोनों तरफ फ्री रेडिकल प्रेजेंट हो, तो अगर दोनों तरफ फ्री रेडिकल प्रेजेंट हैं तो उसे कहा जाता है प्रोपोगेशन स्टेप, तो उसे प्रोपोगेशन स्टेप नाम दिया जाता है। ठीक है, कंबशन, एल्केन का कंबशन होगा तो क्या मिलेगा? एल्केन का कंबशन होगा तो CO2 और वाटर मिलेगा। ये जनरल कंबशन इक्वेशन उसकी दी हुई है। तो एल्केन का कंबशन होगा तो तुमको क्या मिलेगा? CO2 plus water. ठीक, लेकिन अगर एल्केन का इनकम्प्लीट कंबशन होगा, इनकम्प्लीट कंबशन होगा तो तुम्हें मिलेगा कार्बन ब्लैक, वहाँ फॉर्म हो जाता है, कार्बन ब्लैक मिल जाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड भी बन जाती है, कार्बन ब्लैक भी फॉर्म हो जाता है। और ये जो कार्बन ब्लैक होता है इसका यूज होता है। कार्बन ब्लैक का यूज कहाँ कहाँ हो सकता है तो रटने की ज़रूरत नहीं, सीधे ध्यान रखो, जहाँ कहीं भी ब्लैक कलर तुमको चाहिए वहाँ पर कार्बन ब्लैक का यूज हो सकता है। जैसे टाइपराइटर का रिबन, प्रिंटिंग प्रेस की इंक, कंप्यूटर के प्रिंटर की इंक, ठीक, साथ ही साथ शू पॉलिश, बूट पॉलिश बोला जाता है, उसमें ब्लैक पेंट में ये जो टायर होते हैं, टायर किस कलर के होते हैं ऑटोमोबाइल में? ब्लैक कलर के, तो टायर्स में भी ये कार्बन ब्लैक मिलाया जाता है टायर्स को ब्लैक कलर प्रोवाइड करने के लिए। तो आपको अलग से कुछ याद नहीं करना, जहाँ कहीं ब्लैक कलर चाहिए वहाँ पर यूज होता है कार्बन ब्लैक। और कार्बन ब्लैक क्या है? एल्केन का इनकम्प्लीट कंबशन का प्रोडक्ट है, incomplete combustion product of alkane. ठीक है तो भाई, तैयार होता जा रहा है ना साथ के साथ? ठीक, कंट्रोल्ड ऑक्सीडेशन, अगर यहाँ पर कंट्रोल्ड ऑक्सीडेशन और बेटा ये रिएक्शन ध्यान रखो, मीथेन को कॉपर की प्रेजेंस में करेंगे मिथनॉल बन जाएगा, मॉलिब्डेनियम ऑक्साइड लेते हैं तो ये क्या बना देता है? फॉर्मल्डिहाइड। और अगर यहाँ पर मैंगनीज एसीटेट ले रहे हैं तो यहाँ पर बन जाता है एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड की फॉर्मेशन हो जाती है। ठीक, यहाँ देख रहे हो, यहाँ इथेन लिया गया है, यहाँ दो जगह मीथेन, यहाँ इथेन लिया गया है। ये रिएक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ऑर्डिनरी एल्केन जो होती है वो जल्दी ऑक्सीडाइज नहीं हो पाती, लेकिन अगर थ्री डिग्री हाइड्रोजन वाली एल्केन ले रहे हो, के एम एन ओ फोर ले रहे हो, तो ध्यान दो एच की जगह पर ओ एच आ जाता है, एच की जगह पर ओ एच आ जाता है। ठीक, तो एच की जगह पर ओ एच आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये ध्यान रखिए। ठीक, अब इसके बाद आइसोमराइजेशन बहुत बार पूछा गया है कि आइसोमराइजेशन रिएक्शन जो होती है तो उसमें रिएजेंट क्या लेंगे और मिनिमम कार्बन कितने होंगे। तो आप समझ सकते हैं आइसोमराइजेशन रिएक्शन की अगर बात की जाए तो आइसोमराइजेशन रिएक्शन में हम ले लेते हैं एनहाइड्रस AlCl3 साथ में HCl गैस, ठीक। और यहाँ पर एनहाइड्रस AlCl3 लेंगे, साथ में HCl गैस लेंगे, और देख रहे हो यहाँ पर ब्रांचेज आती जा रही हैं कि नहीं, तो यहाँ पर इस तरीके से ब्रांचेज आती जाएंगी। यहाँ पर एक बात ये ध्यान रखो कि यहाँ पर ये जो रिएक्शन है, यहाँ पर मिनिमम कार्बन कितने चाहिए, तो मिनिमम चार कार्बन चाहिए, क्योंकि चेन आइसोमेरिज्म शो करने के लिए एल्केन के पास मिनिमम कार्बन कितने होने चाहिए, चार। तो ये भी पूछा जा चुका है कि मिनिमम कार्बन कितने होने चाहिए आइसोमराइजेशन रिएक्शन के लिए, चार, ठीक। अब इसके नेक्स्ट रिएक्शन जो है, इसमें दो बातें आपसे पूछी जा सकती हैं। एक तो एरोमेटाइजेशन के लिए कार्बन मिनिमम कितना होना चाहिए, छः, कम से कम छः कार्बन होने चाहिए। दूसरी बात यहाँ पर यह पूछी जाती है रिएजेंट क्या लोगे, जैसे molybdenum oxide, C R two O three, ये सारी चीज़ें देखिए यहाँ पर लिखा हुआ बहुत पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा। C R two O three, V two O five या मॉलिब्डेनियम ऑक्साइड, इनमें से कुछ भी ले लिया जाए तो क्या होगा, यहाँ पर एरोमेटाइजेशन हो जाएगा। छः कार्बन के एल्केन लोगे तो एरोमेटाइज करके क्या बना देगा, बेंजीन बना देगा। और अगर सात कार्बन के एल्केन लोगे यानी कि हेप्टेन ले लो, नॉर्मल हेप्टेन ले लो, तो उसको एरोमेटाइज करके क्या बना देगा, टॉलीन बना देगा। जैसे यहाँ दिया हुआ है टॉलीन को बनाने के लिए आप कौन सी एल्केन सजेस्ट करोगे, तो टॉलीन को बनाने के लिए सात कार्बन की एल्केन सजेस्ट की जाएगी, ठीक है। तो सात कार्बन की एल्केन, ठीक। अच्छा, यहाँ पर देखिए वही बात लिखी हुई है, oxides of vanadium, molybdenum, chromium supported over alumina, alumina सबके साथ में होता है, ठीक। और प्रोसेस क्या होती है, ये डिहाइड्रोजिनेशन, तो डिहाइड्रोजिनेशन हो जाता है, हाइड्रोजन यहाँ से निकल कर जाएगा। समझ सकते हो एल्केन में ज़्यादा हाइड्रोजन होते हैं, जब वो एरोमेटिक बनेगा, जैसे छः कार्बन की alkane C six H fourteen, C six H fourteen जब बेंजीन में कन्वर्ट होती है तो क्या होती है, सी सिक्स एच सिक्स, तो आठ हाइड्रोजन निकल कर जाते हैं कि नहीं, तो आठ हाइड्रोजन निकल कर जा रहे हैं तो उसको बोलते हैं डिहाइड्रोजिनेशन, ठीक। तो यहाँ पर यह भी कहा जा सकता है कि जो एरोमेटाइजेशन हो रहा है it's a kind of dehydrogenation reaction, dehydrogenation हो रहा है।
इसको एरोमेटाइजेशन या इसी को एक नाम देते हैं रिफॉर्मिंग, रिफॉर्मिंग भी नाम दिया जाता है। आसान चीजें हैं, छोटी-छोटी बातें हैं, लेकिन अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। अब क्योंकि SATURATED HYDROCARBON पर क्वेश्चन एक तो आएगा ही, तो अगर एक क्वेश्चन आएगा तो यहाँ से कहीं से भी एक क्वेश्चन इस तरीके का पूछा जा सकता है। ठीक है, अब जैसा आपको पहले भी कहा, आपको सभी जगह के लिए वेल प्रिपेयर्ड रहना है, और ये जितना हम लोग LINE BY LINE कर रहे हैं, अगर इतना कर लेते हो तो आप बहुत अच्छा करोगे एग्जाम में, बस उसके लिए आप वेल प्रिपेयर्ड रहो। सी एच फोर को स्टीम के साथ ट्रीट कर दिया जाए निकल की प्रेजेंस में तो क्या मिलता है, सी ओ मिल जाएगा और साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस मिलती है, C O plus hydrogen gas. ठीक, और C O plus hydrogen gas को हम वाटर गैस भी कहते हैं। अब आ जाइए ज़रा पायरोलिसिस, इस पर दो तीन बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। Higher alkanes on heating to higher temperature decomposes to lower alkanes. Higher alkanes का लोअर एल्केन्स में जो कन्वर्जन होता है थर्मल डिकम्पोजिशन के कारण, उसको कहा जाता है पायरोलिसिस, या उसी को नाम दिया जाता है क्रैकिंग। तो उसको हम या तो कहते हैं पायरोलिसिस या उसी को क्या बोलते हैं, क्रैकिंग कहा जाता है। पूछा जा चुका है दो बार, एक बार आईआईटी में आया था, दो बार आपके नीट में आया। Conversion of liquid hydrocarbon into gaseous hydrocarbon is called as, तो conversion of liquid hydrocarbon into gaseous hydrocarbon समझ रहे हो, लिक्विड हाइड्रोकार्बन मतलब ज्यादा कार्बन वाली हाइड्रोकार्बन होगी, गैसेस हाइड्रोकार्बन मतलब कम कार्बन वाली हाइड्रोकार्बन, यानी कि हम कह सकते हैं हायर हाइड्रोकार्बन को लोअर हाइड्रोकार्बन में तोड़ रहे हो तो क्या कहोगे उस प्रोसेस को, तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं पायरोलिसिस या उसी को कहते हैं क्रैकिंग। अब यहाँ पर पायरोलिसिस के कुछ एप्लीकेशन दिए हुए हैं, ठीक। देखिए, pyrolysis of alkane is believed to be free radical reaction, ध्यान रखिएगा ये बात, believe to be free radical reaction. Oil gas, petrol gas, kerosene से बनाते हैं हम, केरोसिन में कार्बन ज़्यादा होते हैं, पेट्रोल में कार्बन कम होता है, तो ऑयल गैस, पे-, पेट्रोल गैस, ये सब केरोसिन से जो हम बनाते हैं ये पायरोलिसिस के ही एग्जाम्पल हैं। ठीक है, अब मान लो कोई एक बड़ा हाइड्रोकार्बन है, उसको तोड़ रहे हो, जैसे ये दिया हुआ डोडिकेन, ठीक है, बारह कार्बन की एल्केन है, इसको तोड़ा जा रहा है, तो इसको तोड़ रहे हो तो थर्मली, तो इसको क्या बोलोगे, इसको बोला जाएगा पायरोलिसिस। यहाँ पर कोई मेटल ले लेते हैं जैसे निकल, प्लैटिनम, पैलेडियम टाइप, ये कैटलिस्ट की तरह ले लिया जाता है, इससे रिएक्शन थोड़ी सी और फास्ट हो जाती है। ठीक है, तो कैटलिस्ट की तरह इसको ले लिया जाता है जिससे रिएक्शन और ज़्यादा फास्ट हो जाती है। ठीक, चलिए कन्फर्मर। अब बेटा अभी हमने यहाँ एल्केन की प्रॉपर्टीज तक बात कर ली, ठीक है। अब इसके बाद हम आगे बात करते हैं, तो आगे अब हमें जो बात करनी है वो है कन्फर्मर्स की और अनसैचुरेटेड HYDROCARBONS की। तो अब इसके आगे हम बात करेंगे कन्फर्मर्स की और अनसैचुरेटेड HYDROCARBONS की। तो आज का लेक्चर जैसे आप लोगों ने साथ के साथ प्रिपेयर कर लिया तो होपफुली चीज़ें आपकी तैयार हो गई होंगी। बेटा इसमें जो क्वेश्चन भी आपके गलत हुए, आपको लग रहा है कि आप भूल सकते हो, गलत कर सकते हो, उनको एक बार कहीं लिख लीजिए और सेम डे आज के आज अच्छी तरीके से उनको तैयार कर लीजिए। अब इसमें कन्फर्मर और इसके आगे का जो पार्ट है वो हम लोग कल कंटिन्यू करेंगे। तो कल सेम टाइम सुबह 11 बजे हम लोग इसको बात करेंगे कन्फर्मर्स की और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की। ठीक, तो आज मैं इतने पे ही रोक रहा हूँ और कल मिलते हैं हम लोग सुबह 11 बजे। Thank you so much.